दोस्तों, इस वीडियो में मैंने सारे इंपॉर्टेंट लिटरेरी टर्म्स और डिवाइसेस को एक कर दिया है, जिसका बेनिफिट ये होगा कि आपको एक एक करके सारे टर्म्स और डिवाइसेस को ढूंढना नहीं पड़ेगा। इस वीडियो में हम लोग जितनी भी इंपॉर्टेंट टर्म्स और डिवाइसेस हैं सबको एक एक करके डिस्कस करेंगे। लिटरेचर के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली वीडियो। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। एलिट्रेशन एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसे हिंदी में बोलते हैं अनुप्रास, जिसमें सेम साउंड रिपीट होता है। गौर करना मैंने क्या बोला, सेम साउंड रिपीट होता है। जरूरी नहीं है सेम लेटर रिपीट हो, सेम साउंड भी होगा तब भी वो एलिट्रेशन कहलाएगा। जैसे बाबा बाबा ब्लैक शीप, इसमें बी वर्ड एक एलिट्रेशन है, लेकिन ये ज़रूरी है कि साउंड स्ट्रेस्ड होना चाहिए और पहला होना चाहिए। शर्तें हैं यहाँ पर कुछ। पहली ये कि एलिट्रेशन में साउंड रिपीट होता है, लेटर्स रिपीट नहीं होते। ज़रूरी नहीं है कि एलिट्रेटिव वर्ड्स एक साथ ही होने चाहिए, उन वर्ड्स के बीच में दूसरे वर्ड्स भी आ सकते हैं। क्योंकि एलिट्रेशन को लेकर बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं जिनको मैं क्लियर कर देता हूँ। पहला तो ज़रूरी नहीं है कि एलिट्रेशन में वर्ड्स सीक्वेंस से हो, वर्ड्स के बीच में वर्ड्स भी आ सकते हैं। दूसरा, इसमें साउंड्स ज़रूरी है ना कि लेटर्स। जैसे कि crooks conspire with the kind king. अब यहाँ पर crooks conspire with the kind king ये एलिट्रेशन है। यहाँ पे के वर्ड भी वैसा ही साउंड हो रहा है जैसे कि क्रुक्स। तो लेटर्स का रिपीटेशन नहीं है लेकिन साउंड का रिपीटेशन है, तो ये एलिट्रेशन है। अब कंफ्यूजन यहाँ पर क्या होती है? कंफ्यूजन यहाँ पर होती है कि एलिट्रेशन के कुछ करीबी रिश्तेदार हैं, कॉन्सोनेंस और असोनेंस। ये दो करीबी रिश्तेदार हैं, ये भी कुछ कुछ एलिट्रेशन जैसे ही लगते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस होता है इनमें। ध्यान देना मैं क्या बता रहा हूं। कॉन्सोनेंस में a truck full of unlucky ducks. अब इस पूरे सेंटेंस में सेम साउंड रिपीट हो रहा है, इस पूरे सेंटेंस में U C K U C K U C K, तो साउंड तो रिपीट हुआ है लेकिन बीच में। और एलिट्रेशन का नियम क्या था? फर्स्ट लेटर होगा और स्ट्रेस्ड लेटर होगा, ये बीच में है और ध्यान देना कॉन्सोनेंट है, के कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट साउंड है, तो ये क्या है? कॉन्सोनेंस। अब ऐसा ही कुछ होता है असोनेंस, बीच में आता है लेकिन वॉवल रिपीट होता है, वो भी शब्द के बीचों बीच। जैसे she seems to beam rays of sunshine with her eyes of green, तो यहां पर सीम बीम ग्रीन, तो ये बीच में वॉवल रिपीट हुए हैं, तो ये क्या है? असोनेंस। उम्मीद करता हूं आपको एलिट्रेशन, कॉन्सोनेंस और असोनेंस में फर्क पता चल गया होगा। जरूरी नहीं है कि एलिट्रेशन सिर्फ पोएट्री में फॉलो हो, प्रोज में भी होता है, यहां तक कि सुपर हीरोज के नामों में भी यूज होता है। अब राइटर्स इसका यूज क्यों करते हैं? अपनी राइटिंग की खूबसूरती बढ़ाने के लिए, फीलिंग डालने के लिए और अपनी राइटिंग को म्यूजिकल बनाने के लिए। बहुत ही फेमस और ज़रूरी फिगर ऑफ स्पीच है।
बेसिकली एलेगरी एक ऐसा वर्क होता है जिसका कोई हिडन मीनिंग होता है, कोई छुपा हुआ मीनिंग। वो छुपा हुआ मीनिंग किसी भी टाइप का हो सकता है, कोई मॉरल, स्पिरिचुअल या पॉलिटिकल मीनिंग। अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, समझाता हूँ। जैसे कोई राइटर होता है, उसने अपना कोई वर्क लिखा, तो वो अपने कैरेक्टर्स या इवेंट्स के ज़रिए कुछ ऐसा बताना चाहता हो जो कि वो साफ-साफ तो नहीं बता रहा, लेकिन हमें सिंपल तरीके से समझ में आ जाए, वो एलेगरी कहलाती है। लिटरेचर में ऐसे बहुत सारे वर्क्स हैं जो एलेगरिकल फॉर्म में लिखे हुए हैं। ऐसे वर्क्स लोगों को बहुत सिंपली समझ में आ जाते हैं कि राइटर क्या कहना चाहता है। अब सबसे बड़ी कंफ्यूजन यहाँ पर क्या होती है? यहाँ पर सबसे बड़ी कंफ्यूजन होती है एलेगरी और सिंबोलिज्म में फ़र्क की, कि एलेगरी और सिंबोलिज्म में फ़र्क समझ में नहीं आता, दोनों सेम से ही लगते हैं। देखो, इन दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। एलेगरी बड़ी होती है, अब ये नहीं कह सकते, लेकिन एलेगरी में सिंबल्स यूज होते हैं, लेकिन सिंबल्स में एलेगरी यूज नहीं होती। एलेगरी में सिंबल्स यूज होते हैं, बड़े हैविली यूज कर सकते हैं, लेकिन किसी राइटिंग में अगर सिंबल्स का यूज हुआ है तो उसे हम एलेगरी नहीं कह सकते, याद रखना। एलेगरी अपने आप में इतनी लंबी होती है कि उस पर एक पूरी बुक लिखी जा सकती है, बुक्स की सीरीज लिखी जा सकती है, और इतनी छोटी भी हो सकती है कि एक पेज में खत्म कर दी जाए। याद रखना, एलेगरी और सिंबोलिज्म दो अलग-अलग चीजें हैं, इनमें कंफ्यूजन बहुत होती है। जबकि सिंबोलिज्म का यूज किया जाता है किसी एब्स्ट्रैक्ट आइडिया को बताने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, एक नोवेल मैंने आपको पढ़ा रखी है, to kill a mocking bird. अब इस नाम में ये जो मॉकिंग बर्ड है, इसका यूज किया गया है इनोसेंस और ब्यूटी को सिंबलाइज करने के लिए, लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि ये एक एलेगरी है। एलेगरी डिफरेंट चीज होती है भाई। एलेगरी अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रॉडर मॉरल मीनिंग लेकर चलती है। मतलब किसी नोवेल या वर्क का हर कैरेक्टर, हर डायलॉग, हर ऑब्जेक्ट, हर सेटिंग, हर इवेंट, मतलब कुछ ना कुछ बता रहा हो। जैसे एडमंड स्पेंसर की एक बहुत फेमस पोएम है the fairy queen, वो एक एलेगरी है, एक मॉरल एलेगरी। लिटरेचर में ऐसी बहुत सारी एलेगरीज हैं। फेमस एलेगरीज की बात करूँ तो एनिमल फार्म एक फेमस पॉलिटिकल एलेगरी है। जॉन बनियन की the pilgrims progress, ये एक रिलीजियस एलेगरी है। फ्रेंच काफ्का की कॉकरोच वाली स्टोरी है मेटामॉर्फोसिस, वो एक सोशल एलेगरी है। मेनली एलेगरीज दो टाइप की होती है, समझ लो। पहली हिस्टोरिकल एलेगरी, यानी कि ऐसी एलेगरी जिसमें हिस्टोरिकल फिगर्स, इवेंट्स को शामिल किया जाता हो। फॉर एग्जाम्पल, ये जॉर्ज ऑरवेल की एनिमल फार्म, इसके इवेंट्स रशियन रेवोल्यूशन से मिलते जुलते हैं, तो ये हिस्टोरिकल एलेगरी है। दूसरी कैटेगरी होती है कंसेप्चुअल एलेगरीज, जिसमें रियल इवेंट्स शामिल नहीं होते, जैसे फ्रेंच काफ्का की मेटामॉर्फोसिस, जिसका नाम है एल्यूजन। अब आप इसको इल्यूजन से कंफ्यूज मत करना, इल्यूजन अलग चीज होती है, यहाँ हम एल्यूजन की बात कर रहे हैं। देखिए, इसका मतलब ये होता है जब हम किसी से कोई बात कर रहे हैं या हम किसी को कोई चीज बता रहे हैं, तो हमने बीच में एक ऐसी चीज का रेफरेंस दे दिया जो बिल्कुल ही हमारी बात से रेलेवेंट नहीं है, लेकिन सामने वाला उस चीज को जानता है। अब वो चीज या तो कोई फेमस लिटरेरी वर्क हो सकता है, कोई सेलिब्रिटी हो सकता है, भगवान हो सकते हैं, हिस्टोरिकल इवेंट्स हो सकते हैं, या फिर कोई फिलोसॉफिकल आइडिया। ऐसे समझ में नहीं आएगा, एग्जाम्पल दे के समझाना होगा। एक नोवेल है बहुत ही फेमस, जॉर्ज ऑरवेल की 1984।
वो नोवेल अगर आपने पढ़ी हो तो ठीक है, नहीं पढ़ी तो मैं आपको बताता हूँ। उस नोवेल में एक कैरेक्टर है बिग ब्रदर, जो उस नोवेल में कभी भी नहीं आता, सामने कभी नहीं आता, लेकिन एक लाइन होती है कि big brother is watching you, big brother हमेशा आपको देख रहे हैं। अब ये नोवेल 1984 एक स्पेसिफिक जगह के लिए लिखी गई है, लेकिन इस नोवेल को पढ़ने के बाद में दुनिया के किसी भी देश में कोई भी इंसान यह जरूर समझ जाएगा कि बिग ब्रदर किसको बोला जा रहा है। हमारे देश में भी बिग ब्रदर है, हर देश में बिग ब्रदर है जो देख रहा है, हर वक्त नागरिकों को देख रहा है। आप समझ गए होंगे यहां पे बिग ब्रदर गवर्नमेंट को बोला जा रहा है। तो यहां पे इस नोवेल में 1984 में ये बिग ब्रदर एक अल्यूजन है, क्योंकि बिग ब्रदर वर्ड यूज करने की बजाय जॉर्ज ऑरवेल डायरेक्टली भी बोल सकते थे कि गवर्नमेंट is watching you. तो I hope आपको समझ में आया होगा एल्यूजन का मतलब किसी ऐसी चीज का रेफरेंस देना जिसको सब जानते हो, जिसको एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं, जिसको सब जानते हो। तुम अपने कंधे पर पूरी दुनिया का बोझ उठा के चल रहे हो। यहां पर एल्यूजन का यूज हुआ है। कंधे पर बोझ कौन उठाता है? एक मिथ है जिसमें एटलस कंधे पर बोझ उठा के चलता है पूरी दुनिया का। या फिर मैं अपने दोस्त को कहूं हर वक्त पढ़ता रहता है, आइंस्टाइन बनेगा क्या? हम सब जानते हैं आइंस्टाइन कौन है। तो यहाँ पे मैंने एल्यूजन का यूज किया है। उस लड़की की स्माइल तो मोनालिसा की तरह है। हम सब जानते हैं मोनालिसा की पेंटिंग के बारे में। मोनालिसा का रेफरेंस दिया है, मतलब मैंने यहाँ पर एल्यूजन का यूज किया है।
एपोस्ट्रोफी। एपोस्ट्रोफी बहुत ही कमाल की और बहुत ही फेमस फिगर ऑफ स्पीच है। इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा। पहले इसकी डेफिनेशन बताता हूं। इसकी डेफिनेशन है a character talking to an absent person और अ थिंग। एक कैरेक्टर जो किसी इंसान से बात कर रहा हो जब वो वहां पे मौजूद ना हो, या फिर किसी चीज से बात कर रहा हो जब वो वहां पर मौजूद ना हो। चलिए इसको सिंपल शब्दों में समझने की कोशिश करते हैं। जैसे एक बच्चा है, वो अपने रूम में सो रहा है। उस रूम में उसकी माँ आती है और उस बच्चे के लिए गिफ्ट्स रख के चली जाती है। जब वो बच्चा उठता है और देखता है कि उसकी माँ ने उसके लिए गिफ्ट्स रखे हैं, तो वो गिफ्ट्स को देखकर बोलता है thank you mom. अब वो अपनी माँ के लिए बोलता है thank you mom, जबकि उसकी माँ वहां पर मौजूद नहीं है। यही होता है अपोस्ट्रोफी दोस्तों, किसी ऐसे इंसान से या ऑब्जेक्ट से बात करना जो कि मौजूद ना हो। दोस्तों आपने अक्सर ये ब्लैंक वर्ड्स के बारे में जरूर सुना होगा अपने टीचर से या किसी और से, क्लासमेट से, बैचमेट से, कि ये ब्लैंक वर्ड्स क्या होती है। शेक्सपियर ने अपने ड्रामास को ब्लैंक वर्ड्स में लिखा और मिल्टन ने पैराडाइज लॉस्ट को ब्लैंक वर्ड्स में लिखा। आप में से काफी सारे बच्चों के दिमाग में एक सवाल है कि ये ब्लैंक वर्ड्स होती क्या है और इसकी हिस्ट्री क्या है। इस वीडियो में मैं आपको इसकी हिस्ट्री बताऊंगा कि इसको कैसे कैसे यूज किया गया और ये कहां से आई। चलिए बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
ब्लैंक वर्ड्स एक ऐसी चीज होती है जिसमें मीटर तो फॉलो होता है लेकिन राइम फॉलो नहीं होती। ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूँ, मीटर तो फॉलो होता है लेकिन राइम फॉलो नहीं होती। इसको लिखने की शुरुआत मानी जाती है सिक्सटीन्थ सेंचुरी से हुई थी। ऐसा माना जाता है कि इसको फर्स्ट टाइम इंग्लिश लैंग्वेज में इंट्रोड्यूस किया था हेनरी हावर्ड ने, जिन्हें अर्ल ऑफ सरे भी कहा जाता है। और जब उन्होंने इनियड को ट्रांसलेट किया था उस वक्त इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज में इसको इंट्रोड्यूस किया था। शायद उनको क्लासिकल लैटिन लिटरेचर से इंस्पिरेशन मिली होगी, क्योंकि क्लासिकल लैटिन लिटरेचर में भी राइम फॉलो नहीं की जाती थी। तभी तो मैंने कहा कि इनियड को ट्रांसलेट करते वक्त उन्होंने ब्लैंक वर्ड्स को इंट्रोड्यूस किया था। एक पॉसिबिलिटी तो ये हो गई कि उन्हें लैटिन लिटरेचर से इंस्पिरेशन मिली होगी, और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि इटालियन लिटरेचर में एक टेक्निक चलती है दोस्तों, जिसका नाम है वर्सो स्की ऑल्टो।
तो वहाँ से इनको इंस्पिरेशन मिली होगी। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है। आज की डेट में भी अगर आप वर्सो स्कियाल्टो में लिखा हुआ कोई भी वर्क और ब्लैंक वर्ड्स में लिखा हुआ कोई भी वर्क साथ में रख लो तो देखना आपको काफ़ी हद तक सिमिलरिटीज़ लगेगी दोनों में। तो वहाँ से इंस्पिरेशन मिल सकती है इस ब्लैंक वर्ड्स की। इनके अलावा एक फ्रांसिस्को मारिया मोल्जा नाम का एक इटालियन ह्यूमनिस्ट था, फ्रांसिस्को मारिया मोल्जा, जिन्होंने कंसेक्यूटिव अनराइम्ड वर्ड्स लिखने का ट्राई किया था 1514 में, जब वो वर्जिल की एनियड को ट्रांसलेट कर रहा था तब। तो इन सबको पढ़कर ऐसा लगता है कि शुरुआत तो काफ़ी पहले हो गई थी, लेकिन हेनरी हॉवर्ड जब लेकर आए इंग्लिश लैंग्वेज में, तब जाकर ये ब्लैंक वर्ड्स का चलन शुरू हुआ। एक एलिजाबेथन प्ले है अर्डन ऑफ फेवरशम नाम का। अब ये तो पता नहीं कि इसको किसने लिखा, कोई कहता है थॉमस किड ने लिखा, कोई कहता है किसी ने लिखा, लेकिन ये प्ले एक अच्छा एग्जाम्पल है एंड स्टॉप्ड ब्लैंक वर्ड्स का। इसके अलावा 1561 में गॉर्बोडक नाम का प्ले, जिसे थॉमस नॉर्टन और थॉमस सैकविल ने मिलकर लिखा था, ऐसा माना जाता है कि ये फर्स्ट इंग्लिश ड्रामा था जिसको ब्लैंक वर्ड्स में लिखा गया था दोस्तों। लेकिन नॉर्टन और सैकविल को इतनी फेम नहीं मिली जितनी क्रिस्टोफर मार्लो को मिली। क्रिस्टोफर मार्लो पहले इंग्लिश ऑथर थे, पहले इंग्लिश प्लेराइट थे जिनको ब्लैंक वर्ड्स का यूज करने के लिए क्रिटिकल फेम मिली थी। आप में से कुछ बच्चों को मालूम होगा कि मार्लो की ब्लैंक वर्ड्स को मार्लो की माइटी लाइंस भी कहा जाता है। आप जरूर ये जानना चाहोगे कि क्रिस्टोफर मार्लो ने ऐसा क्या किया था जो वो ब्लैंक वर्ड्स में इतने फेमस हो गए। तो दोस्तों, क्रिस्टोफर मार्लो ने कुछ म्यूजिकल क्वालिटीज को इसमें ऐड किया था, इमोशनल पावर को डेवलप किया था अपने फेमस ड्रामास टम्बरलेन, डॉक्टर फॉस्टस और एडवर्ड सेकंड में। मार्लो के बाद में जब शेक्सपियर के हाथ में ब्लैंक वर्ड्स गई थी तो शेक्सपियर को शुरू शुरू में समझ में भी नहीं आ रहा था कि इसका यूज़ कैसे करना है, क्योंकि आप देखना उन्होंने अपने अर्ली प्लेज में प्रोज को और 10 सिलेबल के राइम कपलेट को कंबाइन कर दिया था, जैसे पोएट्री में होता है ना वैसे। लेकिन फिर बाद में उन्होंने सीखा कि ये स्ट्रेस पर फोकस किया जाना चाहिए, सिलेबिक लेंथ पर फोकस नहीं किया जाना चाहिए। शेक्सपियर ने तो मार्लो से भी ज़्यादा फ्रीली इसका यूज़ किया था दोस्तों। जैसे अपनी ब्लैंक वर्ड्स में वो एंजाममेंट का यूज़ करते थे। आपने सुना होगा एंजाममेंट क्या होता है, तो एंजाममेंट का यूज़ करते थे वो। इनके अलावा जॉन वेबस्टर, थॉमस मिडल्टन भी इसका यूज़ करते थे ब्लैंक वर्ड्स में ड्रामा लिखने के लिए। लेकिन जहाँ तक बात है बेन जॉनसन की, तो बेन जॉनसन दोस्तों टाइटर ब्लैंक वर्ड्स का यूज़ करते थे। जैसे आप उनकी कॉमेडीज़ पढ़ो, वॉलपोने, एल्केमिस्ट, उनमें आपको एंजाममेंट का यूज़ नहीं दिखेगा। जैसे शेक्सपियर और उनके फॉलोअर्स करते थे वैसे नहीं करते थे, टाइटर ब्लैंक वर्ड्स का यूज़ करते थे। दोस्तों कमाल की बात यह है कि ब्लैंक वर्ड्स का यूज़ सेवनटीन सेंचुरी की नॉन ड्रामेटिक पोएट्री में आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ ड्रामा में इसका यूज़ होता था या फिर शेक्सपियर ने जो सोनेट्स लिखी है उसके अंदर इसका यूज़ मिलेगा। जब तक मिल्टन ने पैराडाइज लॉस्ट नहीं लिख दी थी, इसमें मिल्टन ने इसका बड़ा सही फ्लेक्सिबिलिटी के साथ में यूज़ किया था इस ब्लैंक वर्ड्स का। शेक्सपियर के बाद ब्लैंक वर्ड्स में सबसे बड़ा नाम है मिल्टन का, और मिल्टन के बाद में सबसे बड़ा नाम है विलियम कोपर का। विलियम कोपर उस टाइम के पोएट थे या उस टाइम पर पोएट्री पब्लिश करवा रहे थे जब ये अर्ली रोमांटिक पोएट जैसे विलियम वर्ड्सवर्थ ये सब बच्चे थे। कोपर ने ब्लैंक वर्ड्स को कुछ नया बनाने पर काम किया था दोस्तों।
बहुत एक्सपेरिमेंट्स किए थे। मेनली तीन जने कौन कौन थे? शेक्सपियर, मिल्टन, फिर विलियम कूपर। विलियम कूपर ने द टास्क नाम का 1785 में एक वर्क लिखा था, जिसका नाम आपको नोट कर लेना चाहिए। एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्क है ये ब्लैंक वर्ड्स को डेवलप करने के लिए। फिर इनके बाद में ड्राइडन, वर्ड्सवर्थ, कीट्स, शैले और टेनिसन, ब्राउनिंग, इन सबने अपने हिसाब से ब्लैंक वर्ड्स का यूज किया था दोस्तों।
अब बैलेड क्या होती है, सबसे पहले इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताता हूँ। ये एक शॉर्ट स्टोरी की तरह होती है दोस्तों, जिसे पोएम की तरह लिखा जाता है, एक पोएम जिसमें स्टोरी हो, और बेसिकली ये स्टोरी ट्रेजिक होती है। दूसरी चीज ये कि इसको ड्रामेटिक बनाया जाता है जानबूझकर, ताकि रीडर्स का अटेंशन खींचा जा सके। तीसरी चीज ये कि इसको जितना हो सके सिंपल रखा जाता है, इतना कॉम्प्लेक्स नहीं किया जाता है ताकि आम रीडर इसको समझ ना सके। चौथा ये कि इस टाइप की पोएम में सवाल जवाब होते हैं। पांचवा, इसे म्यूजिकल वे में लिखा जाता है। छठा, पुराने टाइप के एटमॉस्फेयर को क्रिएट करने की कोशिश की जाती है ताकि पुरानी सी लगे। सातवां, सुपर नेचुरल, मैजिकल और मिस्ट्री वर्ड्स का यूज किया जाता है ताकि कुछ अलग ही लगे। और लास्ट और आठवां, पर्टिकुलर लाइंस, फ्रेजेस और वर्ड्स को बार बार रिपीट किया जाता है म्यूजिकल टच देने के लिए। ये म्यूजिकल होती है, सुपर नेचुरल एलिमेंट्स यूज किए जाते हैं, पुराना एटमॉस्फेयर क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, सिंपल रखा जाता है, कॉम्प्लेक्स नहीं बनाया जाता, ड्रामेटिक होती है और इसमें स्टोरी सुनाई जाती है। तो ये होती है एक बैलेड। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं एक बैलेड की। हम डिस्कस करते हैं कि बैलेड आखिर होती क्या है। बैलेड बैलेरे वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है डांस करना। कुल मिलाकर एक ऐसा गाना जिसमें एक स्टोरी हो और जिसपे डांस किया जा सके। और ऐसे सॉन्ग्स को सुनने वाले सिर्फ सुनते नहीं रहते थे, बल्कि साथ के साथ वो भी डांस करते थे। एंटरटेनमेंट होता था एक टाइप का बैलेड किसी टाइम पे, क्योंकि ये इतना ईजी होती थी कि कोई भी समझ सकता था। अब धीरे धीरे क्या हुआ, जो साथ में डांस करने वाले होते थे वो होते गए अलग, और सिर्फ एक ही इंसान बैलेड को लिखता सुनाता गया और बाकी चुपचाप सुनते गए। और इसी तरह बैलेड्स दो कैटेगरीज में बट गई। पहली पॉपुलर बैलेड, जो कि सुनते सुनाते चलते थे, सब लोग डांस करते चलते थे साथ के साथ, और दूसरी लिटरेरी बैलेड। इस लिटरेरी बैलेड को पॉपुलर बैलेड को कॉपी करके बनाया गया है। अब थोड़ा हम इसकी हिस्ट्री को डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हिस्ट्री से हमें अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, बैलेड हमेशा से ओरल लिटरेचर का पार्ट थी। फॉक डांस होता था, ओरली इसे जनरेशन टू जनरेशन पास किया जाता था। अब ओरल ट्रेडिशन के साथ क्या प्रॉब्लम थी, गौर से सुनना। इस ट्रेडिशन के साथ में प्रॉब्लम यह थी कि इसने बैलेड के ओरिजिनल फॉर्म को चेंज कर दिया। मतलब जैसा पैसे के साथ होता है, जनरेशन टू जनरेशन जब पास होता है पैसा तो खत्म होता जाता है, वैसे ही बैलेड ने भी अपनी ओरिजिनल फॉर्म को खो दिया जनरेशन टू जनरेशन पास होने की वजह से। अब इन बैलेड्स का कोई एक सिंगल पार्ट तो होता नहीं था, कोई भी लिख देता था, कोई भी बोल देता था, कोई भी सुना देता था, अपनी लाइंस ऐड कर देता था। अब ये बैलेड का ट्रेडिशन फिफ्टीन सेंचुरी में जाकर थोड़ा सा स्ट्रांग हो गया, क्योंकि इस टाइम पर दो बहुत ही फेमस बैलेड्स लिखी गई। पहली तो थी द नट ब्राउन मेड, जिसमें एक लेडी थी जो नट ब्राउन मेड के कैरेक्टर में थी, दूसरा उसका लवर। और दूसरी बैलेड थी बहुत ही फेमस पर्सी ऑफ इंग्लैंड और डगलस ऑफ स्कॉटलैंड के बीच में जो लड़ाई हुई थी उस पर लिखी गई थी वो बैलेड। तो उस बैलेड का नाम है, मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा सॉरी,
अब ध्यान देना, ये बैलेड होमेरिक स्टाइल में लिखी गई थी। होमेरिक स्टाइल क्या होता था? इस स्टाइल को एपिक बैलेड कहा जाता था। अब इन दो बैलेड्स ने राइटर्स को बड़ा इंस्पायर किया, जैसे सर फिलिप सिडनी थे उस टाइम पर, तो उनको बड़ा इंस्पायर किया। और उसी टाइम पर कुछ ऐसी बैलेड्स भी लिखी गई थी जो ऐसे लोगों पर लिखी गई थी जो अमीरों से लूटकर गरीबों में बांट देते थे, जैसे रॉबिनहुड। और इसी के साथ इसी टाइम पर लिटरेरी बैलेड लिखने का ट्रेडिशन शुरू हो गया। दोस्तों ध्यान देना, अंग्रेजों ने कभी भी बैलेड्स का मजा खत्म होने नहीं दिया, मतलब कभी बैलेड्स लिखना रोका नहीं, सिर्फ एक ऑगस्टन एज जो अलेक्जेंडर पोप की एज थी उस एज को छोड़कर। ऑगस्टन एज तो बहुत बंजर टाइप की एज थी, उस टाइम मामला रुक गया था ये बैलेड्स वगैरह लिखने का, क्योंकि वो लोग हीरोइक कपलेट के अलावा कुछ और जानते सुनते नहीं थे। तो उस टाइम पर क्या हुआ दोस्तों, एक बहुत ही फेमस बिशप थे, बिशप पर्सी, उन्होंने एक वर्क लिखा जिसमें उन्होंने एंशिएंट इंग्लिश पोएट्री की जरूरत को समझाया। इस एक सिंगल वर्क ने दोस्तों उस वक्त राइटर्स का बड़ा इंटरेस्ट जगा दिया पुरानी बैलेड्स में, जैसे कि सर वॉल्टर स्कॉट का, एस टी कॉलरिज का, वर्ड्सवर्थ का। तो कुल मिलाकर इंग्लिश लिटरेचर हमेशा कर्जदार रहेगा बिशप पर्सी का, जिन्होंने इंग्लिश बैलेड्स को पॉपुलर किया उस टाइम पर, और इतनी ग्रेट बैलेड्स हमको देखने को मिली इसके बाद में। फिर इन पर काम किया सर वॉल्टर स्कॉट ने। वॉल्टर स्कॉट हमको मालूम है जो हिस्ट्री से ज्यादा जुड़े हुए थे, उन्होंने एंथोलॉजी ऑफ मिडिवल बैलेड्स लिखकर इस पर काम किया। फिर आए कॉलरिज और जॉन कीट्स। जॉन कीट्स ने तो अपना एक मास्टरपीस लिखा था, ला बेल डेम सन्स मर्सी। ये पोएम मैंने आपको पढ़ा रखी है, बहुत ही फेमस पोएम है। विक्टोरियन एज में टेनिसन ने भी लिखी थी lady of Shalott. Robert Browning ने भी ट्राई किया था बैलेड्स लिखने का, लेकिन अच्छा नहीं लिख पाया इतना। कुल मिलाकर बैलेड एक ऐसा सोर्स था जिससे एंटरटेनमेंट किया जाता था और इसको बचाया गया लिख कर।
सो मैं आपको इस वीडियो में कंसीट समझाने की कोशिश करूंगा कि इंग्लिश लिटरेचर में ये कंसीट क्या होता है। ये एक टाइप का फैंसी मेटाफर होता है। मेटाफर के बारे में आप सबको पता होगा, आपने सुना होगा। मेटाफर क्या होता है? दो चीज़ों का कंपैरिजन। लेकिन ये एक टाइप का फैंसी मेटाफर होता है। इसमें दो ऐसी चीज़ों का कंपैरिजन किया जाता है जिनका दूर दूर तक कोई लिंक नहीं होता। जैसे इंग्लिश पोएट जॉन डन ने एक पोएम लिखी है वैलेडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग, जिसमें वो दो लवर्स का कंपैरिजन कंपास के दो पैरों के साथ में करते हैं। देखो, स्कॉलर्स ने क्लासिकली कंसीट को दो टाइप्स में डिवाइड किया है। एक होते हैं पेट्रार्कन कंसीट्स, जो आपको पेट्रार्कन सोनेट्स में देखने को मिलेंगे, शेक्सपियरियन सोनेट्स में देखने को मिलेंगे, और दूसरे होते हैं मेटाफिजिकल कंसीट, जो आपको जॉन डन और उनके फॉलोअर्स की पोएट्री में देखने को मिलेंगे। तो इससे हमें ये तो अंदाज़ा लग जाता है कि कंसीट आया तो पेट्रार्क से ही है, क्योंकि मेटाफिजिकल पोएट्स पेट्रार्क से बहुत बाद में आए थे, पेट्रार्क बहुत पहले के पोएट थे। तो इससे हमें ये तो अंदाज़ा लगता है कि कंसीट का पहले यूज़ पेट्रार्क ने करना शुरू कर दिया था काफ़ी पहले, लेकिन वो अपनी पोएम्स में लवर्स का कंपैरिजन नेचर के खूबसूरत ऑब्जेक्ट से करते थे, जैसे सूरज हो गया, चंदा हो गया, ऐसी सब चीज़ों से।
लेकिन तब तक कंसीट की नेगेटिव इमेज मार्केट में नहीं बनी थी। फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी की बात कर रहा हूँ, जब पेट्रार्क को ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश पोएट्री में, तो उनका कंसीट नाम का डिवाइस भी आ गया इंग्लिश लैंग्वेज में जब ट्रांसलेट किया गया। लेकिन सेवनटीन सेंचुरी के मेटाफिजिकल ग्रुप के हाथ में जब ये लगा कंसीट नाम का डिवाइस, तो इन्होंने इसका ओवर यूज़ करना शुरू कर दिया। ओवर यूज़ किया तो किया, लेकिन इसमें ज़्यादा इनोवेशंस नहीं हुए दोस्तों। तो एक नेगेटिव इमेज बन गई कंसीट की कि ये तो एक ऐसे टाइप का कंपैरिजन है जो फैंसी है, और ये धीरे धीरे करते करते आउट ऑफ ट्रेंड हो गया मार्केट से। मैं आपको सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आपको एक और एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे पेट्रार्क और शेक्सपियर अगर कंसीट का यूज़ करेंगे तो वो कैसे करेंगे? वो खूबसूरत लड़की की आंखों का कंपैरिजन सूरज से करेंगे। तो ये चीज़ समझ में आती है कि कंसीट एक लेवल में यूज़ हो रहा है। जैसे स्पेंसर ने अपनी एपिथेलियन नाम की जो पोएम है उसके अंदर बिलोवेड के चीक्स का कंपैरिजन एप्पल के साथ में किया है। वाह, क्या कंपैरिजन है। उसके अपने बिलोवेड के लिप्स का कंपैरिजन चेरीज के साथ में किया है। वाह, क्या कंपैरिजन है। लेकिन यहाँ पर मेटाफिजिकल कंसीट का यूज़ एकदम अब्सर्ड किया जाता है, बेतुके कंपैरिजन। जैसे कि जॉन डन अपने बिलोवेड का कंपैरिजन खुद से कैसे करेंगे कि एक फ्ली है, फ्ली मतलब एक टाइप का कीड़ा होता है, उसने पहले मेरा खून चूसा फिर तुम्हारा खून चूसा, अपने बिलोवेड को बोल रहे हैं। अब हम दोनों का खून उस फ्ली में, उस कीड़े में मिक्स हो गया। इसका मतलब ये एक जरिया हो गया, ये कीड़ा, जिसमें हम दोनों एक हो गए, हम दोनों ने सेक्स कर लिया। तो कंपैरिजन तो है, लेकिन एकदम अब्सर्ड टाइप का कंपैरिजन है। इसलिए रोमांटिक एज में जाकर ये क्लेवर आर्टफुल स्किल, ये डिवाइस कहीं खो सा गया, और इसको वापस रिवाइव करने का काम अगर आप ऐसा समझते हो कि टी एस एलियट ने किया था तो आप गलत हो दोस्तों। इसको रिवाइव करने का काम किया था फ्रेंच सिम्बोलिस्ट पोएट्स ने। और मॉडर्न पोएट्री में ये बात सच है कि Emily Dickinson, T S Eliot और एजरा पाउंड जैसे पोएट्स आपको इसका यूज़ करते हुए मिलेंगे, लेकिन इसको रिवाइव करने का काम किया था फ्रेंच सिम्बोलिस्ट ने। कंसीट का मतलब आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कपलेट क्या होता है। कपलेट को हिंदी में बोलते हैं दोहा। पोएट्री में दो लाइनें, दो लाइनों की एक यूनिट को कपलेट कहा जाता है, और इन दो लाइनों की यूनिट में सेम मीटर सेम राइम का यूज़ किया जाता है। या फिर इसकी एक क्वालिटी और होती है, पोएट्री से एकदम सेपरेट होता है ये, आ, मतलब होता पोएट्री के अंदर ही है लेकिन एकदम सेपरेटली इसको रखा जाता है। दो लाइनों का डबल लाइन ब्रेक भी कहा जाता है इसको। कपलेट दो टाइप के होते हैं दोस्तों, ओपन कपलेट और क्लोज्ड कपलेट। ओपन कपलेट वो होता है जिसमें एक लाइन का मतलब दूसरी लाइन तक जाता है, और क्लोज्ड कपलेट वो होता है जिसमें एक लाइन का मतलब एक ही लाइन में ख़त्म हो जाता है और दूसरी लाइन का मतलब अलग होता है। लेकिन जो यहाँ पर मैंने डेफिनेशन दी कि दो राइमिंग लाइंस को हम कपलेट बोलते हैं, तो यहाँ पर कंफ्यूजन ये खड़ा हो सकता है कि सिमिलर राइमिंग की तो पोएट्री में हर दूसरी लाइन होती है, मतलब अगर आप पोएट्री पढ़ोगे तो सेम सी राइमिंग से ख़त्म होती है हर दूसरी लाइन, तो हर दूसरी लाइन कपलेट थोड़ी होगी। बल्कि नहीं दोस्तों, आपको पोएट्री के अंदर कपलेट अलग से खड़े हुए दिखेंगे। आप इजीली डिटेक्ट कर सकते हो, पहचान सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये कपलेट है। एक टाइप का ब्रेक सा आ जाता है पोएट्री में। दोस्तों ये कपलेट भी एक ऐसा डिवाइस था कंसीट की तरह जो रोमांटिक एज में आकर आउट ऑफ फैशन हो गया था। रोमांटिक एज में आकर काफ़ी सारे डिवाइसेस जो पहले की पोएट्री में यूज़ किए जा रहे थे सब आउट ऑफ फैशन हो गए। अगर आप कपलेट पढ़ रहे हो तो आपको हीरोइक कपलेट के बारे में भी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं कैजुरा की। इसको बोला जाता है एक टाइप का पॉज। पोएट्री में जो हम लाइन लिखते हैं तो लाइनों के बीच में पॉज आते हैं ना, जैसे कॉमा लगा दिया, डैश लगा दिया, तो इसको हम बोलते हैं कैजुरा। पोएट्री में कैजुरा आ गया। और ज़रूरी नहीं है कि ये पॉज पोएट्री के एकदम बीचों बीच आएगा। फर्स्ट वर्ड के बाद और लास्ट वर्ड से पहले ये पॉज कहीं भी आ सकता है, कितनी भी बार आ सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि एक ही बार आएगा, मल्टीपल टाइम्स भी आ सकता है। जैसे कि विलियम शेक्सपियर के प्ले हैमलेट में एक डायलॉग है, to be or not to be, that is the question. तो यहाँ पर दो बार पॉजेज आए हैं, आपने अगर नोट किए हो तो टू बी के बीच में ये जो कॉमा है इसको कहा जाता है कैजुरा, और ये दैट is the question के पहले ये है, इसको भी कैजुरा ही कहा जाएगा। तो दो टाइम पॉज आए हैं, तो यहाँ पर इस लाइन में दो पॉजेज हैं, मतलब दो कैजुरा हैं। एक ही लाइन में मल्टीपल टाइम्स इसको यूज़ किया गया है, एक से ज़्यादा बार यूज़ किया गया है।
कैथार्सिस, एरिस्टोटल ने इस टर्म को कॉइन आउट किया था। ये वर्ड निकल कर आया है एक ग्रीक वर्ड कैथेरियन से, जिसका मतलब होता है पर्ज या कहें कि क्लीन करना। अब आप सोचोगे किस चीज़ को क्लीन करना और किस चीज़ से क्लीन करना। तो जब कोई ऑडियंस बैठ के कोई ड्रामेटिक ट्रेजेडी देखती है तो उस वक्त वो मेन कैरेक्टर के प्रति बहुत ज़्यादा इमोशंस फील करती है। मेनली दो टाइप के इमोशंस, पिटी और फियर। और उस ट्रेजेडी को देखने से उनके खुद के कैरेक्टर्स में कुछ बदलाव आते हैं, जिसे कैथार्सिस कहा जाता है। ये एक छोटी सी डेफिनेशन थी कैथार्सिस पर। अब मैं आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करता हूं कि एरिस्टोटल ने इस कैथार्सिस के बारे में क्या कहा है। एरिस्टोटल ने कहा है, जब उनके सामने ड्रामा चल रहा होता है, जिसे एक्टर्स परफॉर्म कर रहे होते हैं, उस वक्त ऑडियंस सेम इमोशंस फील करती है जो मेन कैरेक्टर्स के साथ में हो रहे होते हैं, और उन्हीं इमोशंस के थ्रू ऑडियंस कुछ बेटर चीजें सीख सकती है अपनी लाइफ में उतारने के लिए कि हमें अपनी जिंदगी में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन्हें उस ड्रामा को देखते वक्त उस मेन कैरेक्टर से बहुत स्ट्रांगली अटैचमेंट हो जाता है। और ये कैथार्सिस सिर्फ ड्रामा में नहीं पाया जाता, नॉवेल्स के अंदर भी पाया जाता है। जैसे इमेजिन करो।
एक किताब है जिसके अंदर एक लड़का है जिसने कैंसर की वजह से अपनी माँ को खो दिया। अब एक रीडर है जो इस किताब को पढ़ रहा है, उसने भी कभी पास्ट में मान लो किसी फ्रेंड या फैमिली मेंबर को कैंसर से खोया होगा, तो वो इस किताब से डीपली अटैच हो जाएगा। इसे ही कहा जाता है कैथार्सिस। यानी ऐसी सेम सिचुएशन जिसमें रीडर या व्यूअर खुद उस किताब को पढ़ते पढ़ते या उस चीज को देखते देखते उस कैरेक्टर के गुस्से को, उस कैरेक्टर के हर इमोशन को, चाहे वो दुख हो गुस्सा हो, सबको अपना मानने लगे, उसे ही कैथार्सिस कहा जाता है।
एरिस्टोटल ने अपनी किताब पॉलिटिक्स में पोएट्री की पांच फॉर्म्स के बारे में बताया। उन पांच फॉर्म्स में से एक फॉर्म है एपिक पोएट्री। एरिस्टोटल बोलते हैं कि एपिक पोएट्री जो होती है वो ट्रेजेडी की ही तरह एडमायरेबल लोग, यानी ऐसे लोग जो बहुत महान होते हैं, उनकी लाइफ का इमिटेशन होती है। सीधी सिंपल लैंग्वेज में एपिक पोएट्री के अंदर एक ग्रेट इंसान की लाइफ के कारनामों को बताया जाता है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि ट्रेजेडी से ये डिफरेंट कैसे होती है। लेकिन हमारे एरिस्टोटल भाई साहब ने इसको ट्रेजेडी से नीचे रखा है। वो कहते हैं कि एपिक पोएट्री की लंबाई बहुत ज्यादा होती है, ट्रेजेडी की लंबाई एक लिमिटेड होती है, लेकिन एपिक पोएट्री की लंबाई बहुत ही ज्यादा होती है। एरिस्टोटल ऐसा जरूर बोलते हैं कि इनकी लंबाई इनके लिए एक एडवांटेज है कि ये पूरी चीज को अच्छे से इमिटेट कर सकती है, लेकिन साथ ही साथ वो ये भी बोलते हैं कि इनकी लंबाई ज्यादा होने की वजह से एक डिसएडवांटेज ये है कि इनका प्लॉट बड़ा लंबा चौड़ा हो जाता है, जिससे वो एक सिंगल व्यू में समझ में नहीं आता। एरिस्टोटल ने अपनी किताब पॉलिटिक्स में इस बात पर बहुत ज्यादा जोर डाला है कि एपिक कितना भी महान हो जाए लेकिन ट्रेजेडी से सुपीरियर नहीं हो सकता। इनफैक्ट एरिस्टोटल तो इस बात पर आर्ग्यू करते हैं कि कई मामलों में ट्रेजेडी एपिक को सप्रेस कर देती है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ट्रेजेडी के पास कैथार्सिस होता है और कैथार्सिस ट्रेजेडी की पावर है। कैथार्सिस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है दोस्तों, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए। अब कैथार्सिस ट्रेजेडी की पावर कैसे है, एरिस्टोटल आगे बताते हैं। कहते हैं कि एपिक चाहे किसी भी टाइप का इमोशन क्रिएट कर सकता है, लेकिन ट्रेजेडी सिर्फ और सिर्फ पिटी और फियर यानी डर और दया के भाव को स्पेसिफिकली पैदा करती है ऑडियंस के मन में, जो कि कैथार्सिस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये कैथार्सिस एपिक के पास नहीं होता। आप लोगों के दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि हिंदी में एपिक को क्या कहते हैं। हिंदी में एपिक को कहते हैं महाकाव्य। जैसे हमारे यहाँ पर महाभारत और रामायण इसी कैटेगरी में आते हैं महाकाव्य की। उसी तरह ग्रीक एपिक्स में ऑडिसी और इलियड बहुत ही फेमस है। और अगर आप इंग्लिश लिटरेचर में एग्जांपल्स देखो तो जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट और एडमंड स्पेंसर की फेयरी क्वीन। अब आपके दिमाग में एक सवाल जरूर आना चाहिए कि मैंने महाभारत और रामायण को एपिक क्यों कहा है। देखो, एपिक एक ऐसी पोएम होती है, वैसे अगर देखा जाए जैसे रामायण और महाभारत के पार्ट होते हैं उस तरीके से वो पोएम ही लगती है, है ना, है तो पोएम ही, महाकाव्य है। एपिक एक ऐसी पोएट्री होती है जिसमें वीरों की जिंदगी के बारे में बताया जाता है, उनके किस्सों के बारे में बताया जाता है, पीढ़ी दर पीढ़ी उन कहानियों को, उन किस्सों को सुनाया जाता है, जनरेशन टू जनरेशन पास किया जाता है। अब एपिक्स की खास बात क्या होती है कि इनमें पता नहीं है कि क्या ये कैरेक्टर्स जिनके बारे में बताया जा रहा है, जिनकी जिंदगियों के बारे में बताया जा रहा है, उनके पास में कुछ खास गुण होंगे जो दिखाए जा रहे हैं एपिक के अंदर या नहीं, लेकिन उनको सुपर ह्यूमन क्वालिटीज दी जाती है। जैसे महाभारत में कर्ण का कैरेक्टर देख लो, उसके पास में कवच और कुंडल था। सुपर ह्यूमन क्वालिटीज दी जाती है लगभग हर महाकाव्य के अंदर, हर एपिक के अंदर। जैसे पैराडाइज लॉस्ट में आप सैटर्न का कैरेक्टर देख लो,
एडम और ईव का कैरेक्टर देख लो, फ्रूट ऑफ नॉलेज को देख लो, ये चीजें सोचने में कहीं से भी सच्ची नहीं लगती, लेकिन फिर भी लोग इनको सच मानते हैं। तो एपिक यही होता है, ट्रेजेडी से डिफरेंट होता है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इसके। अच्छा, एक चीज और होती है, एपिक्स के अंदर गॉड भी अपेयर होते हैं, यानी भगवान भी होते हैं एपिक्स के अंदर। आप पैराडाइज लॉस्ट को देख लो, आप महाभारत में कृष्ण का कैरेक्टर देख लो। वेस्ट में जितने भी एपिक लिखने वाले राइटर्स थे उन सबने होमर को फॉलो किया है। एक टर्म होती है होमरिक सिमिली, जिसको एपिक सिमिली भी कहा जाता है। अब दोस्तों दो टाइप होते हैं एपिक के, एक होता है फॉक एपिक, एक होता है लिटरेरी एपिक। फॉक एपिक वो होता है जो जनरेशन टू जनरेशन सुनाया जाता है, यानी मेरे दादा को उनके दादा ने सुनाई, उनके दादा को उनके दादा ने सुनाई, तो ये कहानी जो बिखरी हुई थी किसी ने उनको समेटा और एक एपिक का रूप दे दिया, ठीक है, ये हो गई फॉक एपिक। और एक होती है लिटरेरी एपिक। लिटरेरी एपिक क्या होता है, जो जैसे पैराडाइज लॉस्ट एक राइटर ने लिखा है, भले ही बाइबल से इंस्पायर होकर लिखा है, लेकिन इसको लिखा एक आर्टिस्ट ने है, तो ये लिटरेरी एपिक का एग्जाम्पल है।
एरविन फ्रेडरिक मैक्सिमिलियन प्रेस्केटर नाम के एक जर्मन थिएटर डायरेक्टर ने इस टर्म को कॉइन आउट किया था, एपिक थिएटर। तो इनका नाम नोट कर लो, पूछा जा सकता है कि किसने इस टर्म को कॉइन आउट किया था। देखो ये एपिक थिएटर में होता क्या था, सोशियो पॉलिटिकल कंटेंट पर फोकस किया जाता था बजाय के ऑडियंस को इमोशनली मैनिपुलेट करने के। मतलब ऑडियंस के अंदर बेमतलब की पिटी और फियर जगाने की बजाय उनको सोशियो पॉलिटिकल कंटेंट पर फोकस किया जाना चाहिए, जिस चीज़ को फॉर्मल ब्यूटी कहा जाता है दोस्तों। इस टाइप के थिएटर उस टाइम पर एरिस्टोटेलियन आइडियाज़ के बिल्कुल उल्टे थे। एरिस्टोटल का जो वर्क है पोएटिक्स, उसके अंदर उन्होंने अपनी ड्रामेटिक थ्योरी दी है। उस थ्योरी के अंदर उन्होंने कैथार्सिस की बात की है, जिसके अंदर ऑडियंस में पिटी और फियर जगाना चाहिए, ऐसा कहा गया। लेकिन इस टाइप के ड्रामाज का पर्पस क्या होता था कि अपने पुराने बिलीफ्स को भूल जाओ। वो ऑडियंस से डायरेक्ट बोलते थे कि अपने पुराने बिलीफ्स को भूल जाओ कि एंड में अच्छे के साथ में अच्छा होगा और बुरे को सजा मिलेगी। ऐसा ज़रूरी नहीं है, तुम्हें दुनिया को वैसे ही देखना शुरू कर देना चाहिए जैसी दुनिया है। हमें यानी ऑडियंस को ड्रामा वैसे नहीं देखना चाहिए जैसे हमें स्टोरी दिखाई जा रही है, कहानी दिखाई जा रही है ड्रामा की, बल्कि ऑडियंस में बैठे हर एक इंडिविजुअल इंसान का अपना अलग पर्सपेक्टिव होता है। तो हर कोई कहानी देखकर अपने अलग तरीके से रिएक्ट करे। इस टाइप के ड्रामाज लिखने वालों का मेन पर्पस यही होता था। अब दोस्तों इस एपिक थिएटर का कनेक्शन डायरेक्टली जर्मनी से है। जर्मनी में एक थिएटर है, वॉक्स बुहिन नाम है उस थिएटर का, जो बर्लिन सिटी में है। वहीं पर इस टर्म को कॉइन आउट किया था एरविन पेस्केटर ने। ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि उस टाइम पर वो थिएटर लिखने वाले प्लेराइट्स को एनकरेज करने की कोशिश कर रहे थे कि आप लोग कंटेम्प्रेरी इश्यूज पर लिखो और उन कंटेम्प्रेरी इश्यूज को स्टेज पर परफॉर्म करवाओ, जिससे ऑडियंस खुद सोचने लगे, बातें करने लगे आपस में। इन एपिक थिएटर वालों से पहले एक टर्म चलती थी टोटल आर्टवर्क नाम से। वैसे जर्मन लैंग्वेज में इसको ये बोलते हैं, इसका नाम मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा, सॉरी। लेकिन टोटल आर्ट वर्क नाम से एक टर्म चलती थी और इसे डेवलप किया था एक German composer playwright Richard Wagner ने। रिचर्ड वैगनर आर्ट वर्क पर ज़्यादा फोकस करते थे।
जैसे एस्थेटिसिज्म वाले करते थे सेम वैसे ही। तो इस आइडिया के अगेंस्ट एक रिस्पॉन्स था एपिक थिएटर। अब दोस्तों मैं आपको एपिक थिएटर में सबसे बड़ा नाम बताने वाला हूं जिनका नाम है बर्टोल्ट ब्रेख्त। ये एक जर्मन थिएटर प्रैक्टिशनर थे और एपिक थिएटर में सबसे बड़ा नाम थे दोस्तों। लेकिन कितनी अजीब बात थी कि एपिक थिएटर में इतना बड़ा नाम होने के बावजूद भी ये हैविली इन्फ्लुएंस थे रिचर्ड वैगनर से। रिचर्ड वैगनर जो टोटल आर्ट वर्क पर भरोसा करते थे। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये एक एग्जाम्पल है कि ज़रूरी नहीं है कि आप जिससे इन्फ्लुएंस्ड हो तो आप उसी के जैसा लिखो। बर्टोल्ट ब्रेख्त ने यह बात साबित कर दी। बर्टोल्ट ब्रेख्त का एक वर्क है a short Organon for the theatre. ये एक वर्क है, इन्होंने 1948 में लिखा था स्विट्जरलैंड में और 1949 में इसको पब्लिश करवाया था। और इसी वर्क के अंदर दोस्तों उन्होंने एरिस्टोटल के पोएटिक्स के आइडिया को रिजेक्ट किया। पोएटिक्स में जो कैथार्सिस वाला आइडिया था उसको रिजेक्ट किया। इन्होंने इस वर्क में पुराने कुछ ग्रीक राइटर्स को उठाया, उनका रेफरेंस दिया, जैसे कि सोफोक्लेस, सोफोक्लेस की ट्रेजेडीज का रेफरेंस दिया और शेक्सपियर की कॉमेडीज का और दूसरे प्लेस का रेफरेंस दिया। कुल मिलाकर पोएटिक्स के कोर आइडिया पर ये अटैक करते थे। अब पोएटिक्स का कोर आइडिया क्या था कि थिएटर को ड्रामेटिक बनाओ। ड्रामेटिक कैसे बनाओ कि कनेक्शन फील करना चाहिए। ऑडियंस में बैठा हर एक इंसान जब कैरेक्टर से कनेक्शन फील करेगा तब जाकर एक ड्रामा ग्रेट ड्रामा बनेगा। लेकिन यहाँ पे बर्टोल्ट ब्रेख्त क्या करते थे, उन्होंने कहा कि इमोशनल कनेक्शन होने के बाद हम रैशनल सोचना बंद कर देते हैं। और इन्होंने ही दोस्तों इस टाइप के थिएटर के लिए, इस टाइप के थिएटर को डायलेक्टिक थिएटर नाम दिया था। एपिक थिएटर नाम तो इसको बाद में मिला, पहले इन्होंने डायलेक्टिक थिएटर नाम दिया। इनको बिल्कुल पसंद नहीं था साइकोलॉजिकल रियलिज्म, सीरियलिज्म और थिएटर ऑफ क्रुएलिटी। बिल्कुल अलग डिफरेंट आइडिया था ये एपिक थिएटर का। बर्टोल्ट ब्रेख्त मानते थे, वो मानते थे कि बाकी के थिएटर्स में क्या होता है, मैनिपुलेटिव प्लॉट्स होते हैं, मतलब मेलोड्रामा होता है, ज़बरदस्ती के हाईलाइटेड इमोशंस जिनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इवन साइकोलॉजिकल रियलिज्म को भी वो कुछ खास पसंद नहीं करते थे। इस एपिक थिएटर की फॉर्म में लिखा हुआ इनका एक बहुत ही कमाल का वर्क है गुड पर्सन ऑफ सेचवान नाम का प्ले, बड़ा फेमस है। अगर आप एपिक थिएटर को समझना चाहते हो तो इसे बर्टोल्ट ब्रेख्त ने लिखा है। अब दोस्तों ऐसा माना जाता है कि बर्टोल्ट ब्रेख्त का पर्सपेक्टिव काफ़ी हद तक मार्क्सिज्म की तरफ झुका हुआ था, कार्ल मार्क्स के आइडियाज़ की तरफ। वो अपने थिएटर के जरिए सोशल रियलिटीज़ को स्टेज पर दिखाना पसंद करते थे और डायरेक्टली ऑडियंस के दिमाग को, मतलब अपनी ऑडियंस में बैठे हर एक बंदे के दिमाग को हिट करते थे कि तुम खुद सोचो देखकर, इस ड्रामा को देखकर तुम खुद सोचो। इनकी कोशिश ये रहती थी कि एक पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए ऑडियंस की सिंपैथी डेवलप नहीं होनी चाहिए पब्लिक के मन में, ऑडियंस की सिंपैथी बिल्कुल डेवलप नहीं होनी चाहिए, पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए वो जुड़कर, इमोशनली जुड़कर रैशनली सोचना बंद कर दे। इसके लिए उन्होंने एक इफेक्ट तैयार किया दोस्तों, एक इफेक्ट का यूज़ किया जिसको बोला जाता है एलियनेटिंग इफेक्ट या फिर डिस्टेंसिंग इफेक्ट।
और इसका एक पॉपुलर नाम भी है we effect. ये इफेक्ट क्या काम करता है मैं आपको समझाता हूं, लेकिन पहले आपको ये बता देता हूं कि इसके ज़रिए ये कोशिश करते थे कि ऑडियंस ऑब्जेक्टिवली सोच सके प्ले के बारे में। कैरेक्टर्स भी खुद कोशिश करते थे कि खुद के इमोशंस को कैरेक्टर से दूर रख सकें। कैसे, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इन्होंने इसे खुद डेवलप किया था। ये एक्टर्स को साफ कहते थे कि कोशिश करना कि ऑडियंस के इमोशंस से तुम डिस्टेंस बनाकर रख सको। ऑडियंस का इमोशनल इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल नहीं होना चाहिए प्ले में। बीच बीच में तुम उनको रिमाइंडर्स देते रहो कि ये एक थिएटर परफॉर्मेंस चल रही है, आपको इमोशनल होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप रैशनल रहो, आप सोचते रहो कि ऐसा क्यों हो रहा है। और इस टेक्निक में एक्टर्स क्या करते थे, बीच बीच में आकर लेक्चर्स देते थे, समराइज करते थे, नरेशन चलता था, गाने वगैरह गाकर। और दोस्तों ध्यान देना, इस टाइप के थिएटर के अंदर स्टेज डिजाइनिंग भी जो होती थी ना, वो किसी लोकेलिटी के हिसाब से नहीं होती थी, बल्कि ऑडियंस को ये फील करवाया जाता था कि वाकई में वो किसी थिएटर के अंदर बैठे हैं, वो ऑडियंस है और वो थिएटर में बैठे हैं, वो किसी लोकेशन पर नहीं है। बीच बीच में रस्सियाँ लटका दी, हैवी लाइटिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा लाइटिंग हो रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि इमोशनल होकर ऑडियंस ड्रामा को ठीक से एनालाइज नहीं कर सकती, ऑडियंस को रैशनल होना ही पड़ेगा। तो ड्रामा को मज़े के लिए बिल्कुल मत देखो, रैशनल बनो, सवाल पूछो। यही था एपिक थिएटर, जिसमें एपिक जैसा कुछ भी नहीं था। लेकिन दोस्तों ये एरिस्टोटल के ड्रामेटिक थिएटर से बिल्कुल अलग था।
आयरनी, इस लिटरेरी डिवाइस में चीज़ें जैसी दिखती हैं एक्चुअली उससे बहुत डिफरेंट होती है। आयरनी बेसिकली तीन टाइप की होती है, वर्बल आयरनी, ड्रामेटिक आयरनी और सिचुएशनल आयरनी। एक एक करके तीनों को समझाता हूं। सबसे पहले वर्बल आयरनी। इसमें इंसान बोलता कुछ है और उसका मतलब कुछ और होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, मैं एक डेंटिस्ट के पास में गया, वापस आया तो दोस्त ने पूछा दर्द हुआ था? तो मैंने कहा नहीं, बहुत मज़ा आया। तो यहाँ पर मैं वर्बल आयरनी का यूज़ कर रहा हूँ। मतलब ऑब्वियसली दर्द हुआ होगा यार, डेंटिस्ट के पास में क्या मज़ा आता है। मतलब अगर एक्चुअल लिटरल मीनिंग से आपके वर्ड्स बिल्कुल अपोजिट हों तो आप वर्बल आयरनी का यूज़ कर रहे हो। सबसे कॉमन आयरनी है वर्बल आयरनी। दूसरी होती है सिचुएशनल आयरनी, मतलब ऐसी सिचुएशन क्रिएट होना जिसमें कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ हो जाए, एक्सपेक्ट कुछ किया हो और हो कुछ और जाए। जैसे एग्जांपल देकर समझाता हूँ, एक राइटर है ओ हेनरी, उनकी एक स्टोरी है, short story, gift of Magi. उसके अंदर क्या होता है, एक खूबसूरत लड़की होती है जिसकी बालों की लटें बहुत खूबसूरत होती है, तो वो अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती है। उसका हस्बैंड एक वॉच पहनता है, घड़ी, और उस घड़ी में डलती है एक चेन। वो चेन इसके हस्बैंड के पास में होती नहीं है, तो ये क्या करती है, अपने खूबसूरत बालों की लटों को काट देती है
अपने हस्बैंड की घड़ी की चेन खरीदने के लिए। लेकिन इसका हस्बैंड क्या करता है, अपनी उसी घड़ी को बेचकर इसके लिए कंघा खरीद कर लाता है ताकि ये अपने ब्यूटीफुल बालों को संवार सके। तो ये एक सिचुएशनल आयरनी हुई कि उस लड़की ने एक्सपेक्ट कुछ किया था और बिल्कुल ही उसके उलट हो गया। तो ये एक सिचुएशनल आयरनी हुई। तीसरा टाइप होता है ड्रामेटिक आयरनी। इसको समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा, उससे बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जैसे आप एक मूवी देख रहे हो तो आप उस मूवी की ऑडियंस हो, तो कुछ चीज़ें उस फिल्म के अंदर आपको पता होती हैं लेकिन उस मूवी के कैरेक्टर को पता नहीं होती। जैसे आपको पता है कि उस मूवी में दरवाजे के पीछे क्या है, लेकिन मूवी के कैरेक्टर को ये चीज़ पता नहीं है। तो ये एक ड्रामेटिक आयरनी है।
तो दोस्तों सबसे पहले समझने वाली चीज़ ही इसमें यह है कि आयम्बिक और पेंटामीटर ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। दोनों को ही समझना आसान है, लेकिन एक-एक करके समझना पड़ेगा। लेकिन इन दोनों को समझने से पहले हमको समझना पड़ेगा कि सिलेबल्स क्या होते हैं। सबसे पहली समझने वाली चीज़ है हमारे लिए सिलेबल्स। यहाँ पर कई लोगों को पता होगा सिलेबल का मतलब होता है कोई वर्ड, हिंदी में बोलूँ तो कोई शब्द, और शब्द का मतलब पूरा शब्द नहीं, शब्द का भी ऐसा पार्ट यानी कि वर्ड का भी ऐसा पार्ट जिसका एक ही साउंड हो, एक ही वॉवल साउंड हो। ठीक है, मैं आपको आगे समझाऊंगा तो समझ में आ जाएगा। तो सिलेबल का मतलब समझ में आया होगा कि सिलेबल एक वर्ड को कहते हैं, एक शब्द को कहते हैं, शब्द का ऐसा पार्ट जिसका एक ही साउंड होता है। प्योर हिंदी में बोलूं तो शब्दांश, शब्द का एक अंश, इसको बोलते हैं हम सिलेबल। अब तो क्लियर हुआ होगा। तो आयम्ब क्या बोलता है? आयम्ब बोलता है कि दो सिलेबल को मिलाकर आयम्ब बनता है, यानी कि एक आयम्ब दो सिलेबल को मिलाकर के बनता है। फॉर एग्जाम्पल एक वर्ड मैं लेता हूं डिफाइन। अब यहां पर दोस्तों देखो, डिफाइन जो वर्ड है इसके अंदर दो सिलेबल हैं, यानी कि दो शब्दांश हैं, डी और फाइन। अगर इन दोनों को अलग करें तो डी और फाइन। तो अगर इस वर्ड में दो सिलेबल हैं तो आयम्ब का एक नियम और है कि पहला जो सिलेबल होगा उस पर स्ट्रेस कम पड़ेगा और दूसरे सिलेबल पर स्ट्रेस ज़्यादा पड़ेगा। यानी कि अब आप देख लो डिफाइन के अंदर किस पर स्ट्रेस आपको ज़्यादा दिख रहा है, ऑफ कोर्स फाइन पर ज़्यादा दिख रहा है। डिफाइन, डिफाइन, फाइन को बोलने में मैं ज़्यादा स्ट्रेस लगा रहा हूँ, जबकि डी को मैं आसानी से बोल पा रहा हूँ। तो पहले सिलेबल पर स्ट्रेस कम पड़ेगा, दूसरे पर ज़्यादा पड़ेगा। तो यानी कि ये दो सिलेबल हैं, ये मिल करके एक आयम बन गया। दोस्तों इसको हम आयम भी बोल सकते हैं और एक फुट भी बोल सकते हैं, फीट भी बोल सकते हैं, यानी कि एक फुट या फिर एक फीट। एक बार फिर से बता देता हूं, ज़्यादा क्लियर होगा कि ये दो सिलेबल्स का जोड़ा है जिसमें पहला सिलेबल जो है वो अनस्ट्रेस्ड है, जिस पर स्ट्रेस ज़्यादा नहीं लग रहा, दूसरे सिलेबल पर स्ट्रेस ज़्यादा लग रहा है। तो इसी जोड़े को हम आयम बोलते हैं। इसको दूसरी भाषा में हम फुट भी बोल सकते हैं और फीट भी बोल सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों एक लाइन के अंदर ऐसे अगर पांच जोड़े होंगे तो उसको हम बोलेंगे आयम्बिक पेंटामीटर। यहाँ पे पेंटामीटर का मतलब है पांच जोड़े। वैसे ये पांच जोड़े नहीं बोला जाता,
वैसे ये पाँच फुट या पाँच फीट बोला जाता है, मैं तो आपको जोड़े बताने के लिए बोल रहा हूँ। अब दोस्तों एक दो पोएट्री उठाते हैं, उसके अंदर हम देखेंगे कि आयम्बिक पेंटामीटर कैसे वर्क कर रहा है। I hope यहाँ तक आपको वीडियो समझ में आ गई। अब शेक्सपियर की एक वर्ल्ड की सबसे फेमस पोएट्री को हम उठाते हैं, एक फेमस पोएम को उठाते हैं, शैल I compare दी। अब देखो दोस्तों यहाँ पर ये पोएम की शुरुआती दो लाइनें हैं। यहाँ पर इसमें आप कलर से पहचान सकते हो कि कौन से सिलेबल पर स्ट्रेस ज़्यादा पड़ रहा है, कौन से सिलेबल पर स्ट्रेस कम पड़ रहा है। यहाँ पर टोटल एक लाइन में दस सिलेबल हैं, यानी कि दस सिलेबल को मिलाकर के पांच जोड़े बन गए, इसका मतलब पांच फुट बन गए, पांच फीट बन गए, तो इसका मतलब ये हुआ पेंटामीटर बन गया ये। ऐसे ही दोस्तों एक चीज़ और देख लेना, यहाँ पर पेंटामीटर तो ये है ही, लेकिन आयम कैसे होगा? पहला सिलेबल तो इसमें अनस्ट्रेस्ड होगा और दूसरा स्ट्रेस्ड होगा। अब ऐसे ही दोस्तों अब मैं मीटर के बारे में आपको बताता हूँ। आयम तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, पहला सिलेबल अनस्ट्रेस्ड, दूसरा स्ट्रेस्ड। अब मैं आपको आयम्बिक टेट्रामीटर के बारे में बताता हूँ। दोस्तों इसको समझने के लिए हमें एमिली डिकिंसन की एक बड़ी फेमस पोएम को उठाना पड़ेगा, because I could not stop for death. ये जो लाइन है इसके अंदर आप देखोगे कि आठ सिलेबल्स हैं। कलर के हिसाब से आपको पता चल रहा होगा कि इसमें आठ सिलेबल्स हैं। तो आठ के हिसाब से जोड़े कितने बने? चार। चार जोड़े का मतलब चार फीट, चार फुट, चार फुट का मतलब आयम्बिक टेट्रामीटर। ऐसे ही जिस लाइन में छह सिलेबल्स होंगे तो इसका मतलब वो आयम्बिक ट्राईमीटर होगा, यानी कि उसके तीन जोड़े बनेंगे, तीन फुट बनेंगे। ऐसे ही दोस्तों जिसमें बारह सिलेबल्स होंगे वो हेक्सामीटर कहलाएगा, क्योंकि उसमें छह जोड़े बनेंगे, यानी कि उसकी लाइन की लंबाई भी लंबी होगी। तो मीटर का मतलब लाइन की लंबाई। हेक्सामीटर में अगर कोई लाइन लिखी हुई होगी तो उसकी लंबाई ऑफकोर्स ज़्यादा होगी, क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा सिलेबल्स होंगे। तो हम लाइन की लंबाई देखकर मीटर का अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन हमें आयम को समझना है। आयम को समझना है तो पहले हमको देखना पड़ेगा सिलेबल कैसा है, स्ट्रेस्ड है या फिर अनस्ट्रेस्ड है। दोस्तों ऐसे ही मीटर छह टाइप के होते हैं। सबसे पहले मोनोमीटर जिसके अंदर एक ही आयम होता है, दूसरा डायमीटर जिसके अंदर दो आयम होते हैं यानी कि दो फीट होते हैं, दो जोड़े होते हैं, तीसरा ट्रायमीटर जिसमें तीन जोड़े होते हैं यानी कि तीन फीट होते हैं, चौथा टेट्रामीटर यानी कि चार जोड़े चार फीट, पेंटामीटर पाँच जोड़े पाँच फीट, हेक्सामीटर छः जोड़े यानी कि छः फीट। तो अधिकतर पोएट्स क्या करते हैं, इन सब में से, इन सब मीटर्स में से पेंटामीटर को ज़्यादा चूज़ करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही सही मीटर होता है उनके लिए, क्योंकि पेंटामीटर में बहुत सारी वैरायटीज़ है, वो अपनी बात को आसानी से इसके अंदर रख सकते हैं। ये ना तो ज़्यादा लंबा होता है ना ज़्यादा छोटा होता है और लिखने में भी अच्छा लगता है। तो पोएट्स ज़्यादातर अपनी पोएट्री की हर लाइन को पेंटामीटर में लिखते हैं, लेकिन कोई कोई पोएट ऐसा होता है जैसे एमिली डिकिंसन, वो अपनी पहली लाइन को तो लिखती हैं टेट्रामीटर में और दूसरी लाइन को लिखती है ट्राईमीटर में। तो ऐसा कैसे चलेगा, जब ऊपर की लाइन अगर टेट्रामीटर में लिखी है, दूसरी अगर लाइन ट्राईमीटर में लिखी है, तो इसका मतलब कैसा मीटर हुआ ये? इसको हम बोलते हैं कॉमन मीटर। इसको हम बोलते हैं कॉमन मीटर। ये पोएट्री कॉमन मीटर में लिखी हुई।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही फ़ेमस फॉर्म ऑफ़ पोएट्री को डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है लिरिक। इस पर मैं चार या पाँच साल पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन उस वीडियो में मैंने एक छोटी सी जानकारी दी थी कि लिरिक क्या होता है। इस वीडियो में हम लोग ढंग से डिस्कस करेंगे, इसकी हिस्ट्री समझने की कोशिश करेंगे, फिर मैं आपको बताऊँगा इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। बहुत ही कमाल की वीडियो होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ आपसे इस वीडियो के एंड में।
तो लिरिक एक ऐसे टाइप की पोएम होती है जिसे गाने की तरह गाया जाना चाहिए, इसलिए इसको लिरिक बोला जाता है। मैं डायरेक्टली इसके कैरेक्टरिस्टिक्स बताने की बजाय आपको इसकी हिस्ट्री समझाने की कोशिश करूंगा, इसका इतिहास, ताकि आपको समझ में आए कि ये किस टाइप की पोएम होती है और ये बनी कैसे। इसके लिए हमें ग्रीक टाइम में चलना पड़ेगा। जब ग्रीक टाइम पर सॉन्ग्स गाए जाते थे तो उनको हम दो पार्ट्स में बांट सकते हैं दोस्तों। हाँ, ये पोएट्री सॉन्ग्स से निकल कर आई है, ग्रीक सॉन्ग से, तो इसलिए इसको लिरिक बोला जाता है। तो ग्रीक सॉन्ग्स को हम दो पार्ट्स में बांट सकते हैं, एक थे मेलिक सॉन्ग और दूसरे थे कॉरिक सॉन्ग। मेलिक सॉन्ग्स को एक सिंगल वॉइस में गाया जाता था और इसे गाते वक्त एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता था, इस इंस्ट्रूमेंट को बोला जाता है दोस्तों लायर, ठीक है। और कॉरिक सॉन्ग्स वो होते थे जिन्हें ग्रुप में गाया जाता था, जिसमें बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ होता था, सिर्फ एक लायर का नहीं, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ होता था और डांस भी होता था। तो हमें जानना पड़ेगा ये समझने के लिए कि सॉन्ग्स को दो टाइप्स में बांटा गया था, मतलब दो टाइप्स के सॉन्ग्स होते थे, एक मेलिक सॉन्ग्स और एक कॉरिक सॉन्ग्स। तो आप सोचो, सिंगल आदमी भी जब लिरिक को गाता था तो उसके हाथ में भी एक इंस्ट्रूमेंट होता था। इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत क्यों पड़ती थी? वो इंस्ट्रूमेंट कौन सा था? लायर। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती थी? ताकि वो अपने सॉन्ग में और ज़्यादा इमोशंस को ऐड कर सके। शायद इसलिए क्योंकि उस टाइम पर लैंग्वेज इतनी पॉलिश्ड नहीं होती थी। इंस्ट्रूमेंट्स का बहुत फ़र्क पड़ता है दोस्तों। आपके वर्ड्स में भी इतनी कोई खास बात नहीं है, तब भी आप इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करके उनको सेटल कर सकते हो। तो उस टाइम पर लायर का यूज़ किया जाता था कि उस टाइम पर गाना गाने के लिए सब्जेक्ट मैटर इतना मायने नहीं रखता था। फिर क्या होता है, कुछ सालों के बाद में पता लगा कि हम वर्ड्स को भी राइम और मीटर का यूज़ करके रिदमिक बना सकते हैं। मतलब म्यूज़िकल वर्ड्स भी हम बना सकते हैं रिदम का यूज़ करके, राइम का यूज़ करके, मीटर का यूज़ करके हम अपने वर्ड्स को भी रिदमिक बना सकते हैं। और इसकी वजह से अब हमें म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स की ज़रूरत खत्म हो गई। जब वर्ड्स ही म्यूजिकल हो गए तो किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत क्या है? अब क्या होता है दोस्तों, कहानी को थोड़ा और आगे चलते हैं कि एक एज आती है एलिजाबेथन एज। इंग्लिश लिटरेचर में ड्रामा की गोल्डन एज कहा जाता है इसको। तो ये जब एज आई तो इस वर्बल मेलोडी, मतलब वर्ड्स को म्यूजिकल बनाने का सबसे ज्यादा यूज किया गया दोस्तों। यहां तक कि ड्रामा में भी वर्बल मेलोडी का यूज किया जाता था।
ये लोग वॉवल्स को और कॉन्सोनेंट्स को इतना आर्टिस्टिकली यूज करते थे कि किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। एलिजाबेथन्स ने जब तक लिरिक्स लिखे तब तक लिखे, फिर इसके बाद में रोमांटिक एज में जॉन कीट्स और पीबी शैले, इन्होंने बहुत यूज़ किया, और विक्टोरियन एज में टेनिसन। टेनिसन दोस्तों लिरिक्स में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट थे। उन्होंने एक पोएम लिखी है, O hark O hear how thin and clear. आप देखना कितना ब्यूटीफुली अरेंज किया है वर्ड्स को उन्होंने। तो आने वाले टाइम में हम ये कह सकते हैं कि लिरिक लायर से एकदम, लायर नाम के इंस्ट्रूमेंट से एकदम फ्री हो गई थी। जहां ग्रीक टाइम में लायर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती थी। मैंने आपको ग्रीक लिटरेचर में सैफो का नाम नहीं बताया दोस्तों। सैफो नाम की एक पोएटिस थी ग्रीक टाइम में जो लिरिक पोएट्री बहुत ज़्यादा लिखती थी। इनकी पोएट्री को म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाकर गाया जाता था। सैफो को दोस्तों टेंथ म्यूज भी कहते हैं। ये एक एडिशनल जानकारी है जो मैंने आपको बताई, ठीक है। मैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करता हूँ कि इस टाइप की पोएम्स लिखी कैसे जाती है। इस पोएम के अंदर सिंगल इमोशन या सिंगल फीलिंग को एक्सप्रेस किया जाता है। ये पोएम लिखी इस तरीके से जाती है ताकि सिंगल इमोशन या सिंगल फीलिंग को एक्सप्रेस किया जा सके। इसे दिल से गाया जाता है बजाय के दिमाग के। यहाँ पर दिमाग नहीं चलता, जैसे हम बैठे-बैठे कोई छोटे-मोटे गाने गा लेते हैं ना, उसी तरीके से। सॉन्ग्स की तरह छोटी होती है, लंबी नहीं होती, ताकि इसे याद रखा जा सके। इसे पोएट लिखते ही इसलिए थे ताकि गाने वाले इसे याद रख सकें और बार-बार गाएं। जैसा कि एडगर एलन पो जब अपनी लिरिक्स लिखते थे तो उनका भी यही कहना था कि लिरिक लंबी नहीं होती है, ये सब्जेक्टिव होती है। पोएट अपने खुद के पर्सनल इमोशंस इसमें बयां करता है। इसके अंदर नैरेटिव, ड्रामा, ये सब चीज़ें नहीं चलती। मतलब इसके अंदर कोई कहानी नहीं सुनाई जाती, इसके अंदर कोई ड्रामा नहीं होता। वो तो एपिक पोएट्री में होता है। इसमें कोई ड्रामा, कोई कहानी नहीं सुनाई जाती। इसमें तो बस ऐसा होता है कि सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाता है और गाने के पर्पज से इसको लिखा जाता है। जैसे कि आप एलिजीज, ओड्स, सोनेट्स, ये सब लिरिक पोएट्स की पोएट्री की तो एग्जाम्पल हैं। सोनेट्स के अंदर आपको कौन सी कहानी मिलेगी? ये सब्जेक्टिव होती है, रिदमिक होती है, इनमें कोई कहानी नहीं होती।
वैसे दोस्तों ओड के अंदर कोई सबसे ज़्यादा समझने वाली चीज़ है तो वो है इसके टाइप्स। ओड बेसिकली तीन टाइप की होती है, पिंडैरिक, हॉरेशियन और इरेगुलर। इन तीनों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को शुरू से शुरू करते हैं, यानी कि ओड के ओरिजिन से। तो ये ओड जो वर्ड आया है ये आया है ग्रीक लैंग्वेज से, जिसका मतलब होता है सॉन्ग। एक ऐसा सॉन्ग जिसे ग्रुप में गाया जाता है और डांस भी किया जाता है साथ ही साथ, इसको गाए जाने के साथ साथ। तो ओड आज एक फॉर्म ऑफ पोएट्री है, लेकिन इसका जन्म हुआ था ग्रीक लैंग्वेज से। आज ये एक ऐसी पोएम मानी जाती है जो किसी इंसान, जगह, कोई चीज़ या आइडिया को ग्लोरीफाई करने के लिए या फिर कह लो उसकी तारीफ करने के लिए लिखी जाती है। बेसिकली मैंने आपको बताया कि इसके तीन टाइप्स होते हैं, पहला पिंडैरिक, दूसरा हॉरेशियन और तीसरा इरेगुलर। सबसे पुराना टाइप है पिंडैरिक टाइप। ये नाम पिंडैरिक एक एंशिएंट ग्रीक पोएट के नाम पर पड़ा है और उस टाइम पर जो ओड्स को लिखा जाता था उसके अंदर म्यूजिक होता था, डांस होता था और किसी की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए वो पोएम्स लिखी जाती थी। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों कि पिंडैरिक ओड्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है। इसके अंदर तीन स्टेंजा होते हैं।
जिनका नाम होता है स्ट्रोफी, एंटी स्ट्रोफी और एपॉड। शुरू वाला स्टेंजा होता है स्ट्रोफी, फिर उसके बाद मिडल वाला एंटी स्ट्रोफी, उसके बाद एपॉड। जॉन कीट्स की पोएम ओड टू ऑटम इस टाइप के स्ट्रक्चर का एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इंग्लिश ओड्स का अधिकतर पैटर्न इसी पिंडेरिक ओड को फॉलो करके लिखा जाता है। जैसे थॉमस ग्रे की एक ओड है द प्रोग्रेस ऑफ पॉइजी, ये भी पिंडेरिक ओड का एक अच्छा खासा एग्जाम्पल है। या फिर विलियम वर्ड्सवर्थ की ode intimation of immortality from reflection of early childhood, ये जो ओड है विलियम वर्ड्सवर्थ की, ये भी पिंडेरिक ट्रेडिशन में लिखी गई है। ध्यान देना इसको इर्रेगुलर पिंडेरिक ट्रेडिशन में लिखा गया है। दूसरा टाइप होता है दोस्तों हॉरेशियन ओड। ये नाम पड़ा है लैटिन पोएट हॉरेस के नाम पर। इस टाइप की जो ओड्स होती है उनको क्वाट्रेन्स में लिखा जाता है, यानी कि चार चार लाइनों में। मैं पिछली कई सारी वीडियो में बात कर चुका हूं कि क्वाट्रेन्स क्या होते हैं। चार लाइनों के ग्रुप को क्या कहा जाता है, क्वाट्रेन्स। तो ये जो दूसरा टाइप होता है हॉरेशियन ओड्स का, इसको क्वाट्रेन्स और कपलेट्स दोनों में लिखा जाता है। दोस्तों कपलेट्स क्या होती है, दो लाइनों के, दो लाइनों को कहते हैं कपलेट्स। ये भी मैं पहले कुछ वीडियोस में बता चुका हूं। जबकि ओड का जो तीसरा टाइप होता है इर्रेगुलर ओड्स, उसका यूज इंग्लिश लैंग्वेज में जो ओड्स लिखी जाती हैं उसमें बहुत यूज किया जाता है इसका। दोस्तों ये तीसरे टाइप की जो ओड लिखी जाती है इर्रेगुलर ओड, इसके अंदर राइम को ज़रूर फॉलो किया जाता है, लेकिन इसका कोई स्ट्रक्चर नहीं होता। यानी कि ये जो ओड होती है ये पिंडेरिक और हॉरेशियन ओड्स दोनों से एकदम अलग होती है, उनके स्ट्रक्चर को फॉलो नहीं करती। वर्ड्सवर्थ और कीट्स दोनों ने इस टाइप की ओड्स लिखी हैं, लेकिन पीबी शैले की जो ओड है ode to the west wind, वो इर्रेगुलर ओड का एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकती है। इर्रेगुलर ओड के अंदर कोई भी फिक्स लाइन नहीं होती, किसी में तीन होती है, किसी में चार होती है, किसी में पांच होती है, तो कोई भी फिक्स लाइन को फॉलो नहीं किया जाता। कि हॉरेशियन ओड्स के अंदर फिक्स लाइनें होती थी, जबकि पैटर्न की बात की जाए तो पेंडेरिक पैटर्न को भी ये ओड्स फॉलो नहीं करती। उसके अंदर तीन स्टेंजा होते थे और इसके अंदर कितने भी स्टेंजा हो सकते हैं इर्रेगुलर ओड के अंदर। बात करें इंग्लिश लैंग्वेज में अर्लीस्ट ओड्स किसने लिखी थी, तो एडमंड स्पेंसर। एडमंड स्पेंसर ने इंग्लिश लैंग्वेज में अर्लीस्ट ओड लिखी थी, एपिथैलेमियन और प्रोथैलेमियन। फिर सेवनटीन सेंचुरी में जाकर अब्राहम काउली ने इंग्लिश लैंग्वेज में मोस्ट इंपॉर्टेंट ओड्स को लिखा। इन्होंने पिंडेरिक स्टाइल को इर्रेगुलर वे में फॉलो किया था। इसके बाद दोस्तों थॉमस ग्रे आए, उन्होंने पिंडेरिक स्टाइल में ओड्स को लिखा। उसके बाद विलियम वर्ड्सवर्थ ने आकर ये जो अब्राहम काउली थे इनके पैटर्न को फॉलो किया, यानी कि इर्रेगुलर पिंडेरिक स्टाइल में इन्होंने इंटीमेशंस ऑफ इमॉर्टलिटी को लिखा। ये जो तीन टाइप्स होते हैं ओड के, ये ध्यान में रखने हैं, ये काम आ सकते हैं। सबसे पुराना टाइप कौन सा है? ग्रीक टाइप, यानी कि सबसे ओल्ड टाइप है पिंडेरिक ओड्स को लिखने का। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? पर्सोनिफिकेशन पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है किसी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को, यानी किसी निर्जीव चीज को इंसानों वाली क्वालिटीज दे देना, यानी ह्यूमन क्वालिटीज दे देना, पर्सोनिफिकेशन कहलाता है। जैसे एक लकड़ी का डब्बा है, वो गुस्सा कर रहा है। अब एक लकड़ी का डब्बा कैसे गुस्सा कर सकता है? जैसे एक रोमांटिक पोएट थे विलियम वर्ड्सवर्थ, उनकी बहुत फेमस पोएम है डैफोडल्स। उसमें उन्होंने कहा है, उन्होंने देखा कि डैफोडल्स के फ्लावर्स डांस कर रहे थे। अब फ्लावर्स कौन सा डांस करते हैं? और उन्हीं फ्लावर्स के बगल में पानी की लहरें डांस कर रही थी। तो हम कह सकते हैं कि विलियम वर्ड्सवर्थ ने इस पोएम में पर्सोनिफिकेशन का यूज किया है। पर्सोनिफिकेशन का मतलब क्या होता है? किसी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को इंसानों वाली क्वालिटीज देना, इंसानों वाले इमोशंस देना। दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज की इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि किसी भी नोवेल में, ड्रामा में या किसी भी टाइप की स्टोरी में, शॉर्ट स्टोरी में भी ये प्लॉट क्या चीज़ होती है। अगर आप ये समझते हो कि स्टोरी, कहानी, प्लॉट होता है, तो दोस्तों आप गलतफहमी में हो। इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे ये प्लॉट क्या होता है। इसको अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स भी कहा जाता है। इस वीडियो में मैं डिटेल से समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
सबसे पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये प्लॉट आखिर होता क्या है। अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स, जिसमें हर एक इवेंट आने वाले इवेंट से जुड़ा हुआ होता है, आने वाले इवेंट को अफेक्ट करता है। और इसके लिए एक प्रिंसिपल होता है दोस्तों, कॉज एंड इफेक्ट का प्रिंसिपल, उस पर ये प्लॉट काम करता है। तो एक इवेंट्स की चेन बनती है, तब एक प्लॉट तैयार होता है, जिसको हम आसान शब्दों में स्टोरी लाइन भी कहते हैं। देखो, हर किसी ने प्लॉट की टाइम the time अपनी अपनी डेफिनेशन दी है, अपने अपने तरीके बताए हैं कि प्लॉट कैसे तैयार होना चाहिए। मैं सबसे पहले आपको ई एम फ्रॉस्टर, आपने नाम सुना होगा, अ पैसेज टू इंडिया वाले, उन्होंने एक वर्क लिखा था एस्पेक्ट्स ऑफ नोवेल। उसके अंदर आपको प्लॉट के बारे में इन्होंने एक बहुत ही अच्छी लाइन लिखकर डेफिनेशन दी है। उन्होंने ये कॉज एंड इफेक्ट को समझाने के लिए क्या बोला है, वो कहते हैं कि स्टोरी और प्लॉट में क्या फ़र्क होता है आपको मालूम है? एक स्टोरी में और एक प्लॉट में क्या फ़र्क होता है? आप कहोगे दोनों सेम से ही लगते हैं, लेकिन ई एम फ्रॉस्टर बोलते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। देखो, स्टोरी क्या होती है कि एक राजा है, वो मर गया, फिर उसके बाद में क्वीन भी मर गई, उसकी रानी भी मर गई, तो ये हुई स्टोरी। जबकि एक प्लॉट क्या होता है कि राजा मर गया, फिर उसी के गम में रानी भी मर गई, राजा मर गया, उसी के गम में रानी भी मर गई। तो एक इवेंट का असर पड़ा दूसरे इवेंट पर, इसको कहते हैं प्लॉट। बहुत ही अच्छे तरीके से समझा है इस लाइन के थ्रू। तो अगर आप स्टोरी और प्लॉट को एक ही चीज़ समझते हो तो दोस्तों दोनों बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं। जैसे मैं आपको एक टाइटैनिक मूवी आई थी, एक फिल्म आई थी,
उसमें एक लड़की का सीन है जब वो शिप के सामने वाली रेलिंग पर जाकर खड़ी हो जाती है और हाथ फैला लेती है, जैसे वो उड़ रही हो। आपको याद होगा, सबको याद है ये सीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी लगता है, लेकिन ये प्लॉट का हिस्सा नहीं है टेक्निकली। क्या ये सीन एक इवेंट है? आप सवाल पूछो खुद से, क्या ये सीन एक इवेंट है और क्या इसका असर पड़ा दूसरे इवेंट पर? नहीं, तो ये प्लॉट का हिस्सा नहीं है टेक्निकली। तो हम अगर प्लॉट को समझ रहे हैं तो हमें एरिस्टोटल ने अपनी पॉलिटिक्स में प्लॉट के बारे में क्या बोला है ये जानना भी ज़रूरी है। देखो, एरिस्टोटल ऐसा मानते थे कि प्लॉट को एक होल सिंगल एक्शन में लिखा जाना चाहिए। ये होल सिंगल एक्शन क्या होता है? मतलब प्लॉट अपने आप में कंप्लीट होना चाहिए, यूनिटी ऑफ एक्शन होनी चाहिए। मतलब उसका स्ट्रक्चर जो होता है ना प्लॉट का, वो सेल्फ कंटेन होना चाहिए, बिगिनिंग से मिडल, मिडल से एंड तक। उन्होंने अपने हिसाब से प्ले को दो पार्ट्स में बांट दिया था। पहला पार्ट था कॉम्प्लिकेशन और दूसरा डेनुमन। और उन्होंने प्लॉट के ड्रामेटिक स्ट्रक्चर को बताने के लिए सफोक्लेस, सफोक्लेस आपको मालूम होगा, बहुत ही ग्रेट प्लेराइट थे, उनके वर्क्स का एग्जाम्पल यूज़ किया है। उन्होंने मतलब एरिस्टोटल ने सीन्स के भी दो स्पेशल इंटरेस्ट बताए। एक होता है रिवर्सल और दूसरा होता है रिकग्निशन। रिवर्सल तो वो जो एक्शन को नई डायरेक्शन देता है, और रिकग्निशन वो जो प्रोटैगनिस्ट के पास कुछ इंपॉर्टेंट हो वो रिवील करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। रिवर्सल का मतलब पहले वाले सीन में कुछ ऐसा होना चाहिए जिससे दूसरा सीन जुड़े। पॉइंट्स को प्रॉपर प्रॉपरली सेटअप करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, एरिस्टोटल को कैरेक्टर सेंट्रिक प्लॉट बिल्कुल पसंद नहीं थे कि आपने एक आदमी के अराउंड, एक आदमी के आसपास पूरा प्लॉट कर दिया। जैसे कि आप चार्ल्स डिकेंस की नोवेल पढ़ो, ऑलिवर ट्विस्ट, ऑलिवर ट्विस्ट के आसपास सारा प्लॉट कर दिया। तो उनको ऐसे कैरेक्टर सेंट्रिक प्लॉट बिल्कुल पसंद नहीं थे। और इसी के साथ साथ उन्हें एपिसोडिक प्लॉट भी बिल्कुल पसंद नहीं थे। और इसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि जो प्लॉट के अंदर एक्शंस होते हैं ना, उनका पर्पस होना चाहिए हमें कोई मॉरल चीज़ सिखाने का। मतलब मॉरलिटी प्ले का सेंटर होनी चाहिए और वो ही प्ले को ग्रेट बनाएगी। अब दोस्तों एरिस्टोटल के आइडियाज़ हमने पढ़े। अब हमें एक जर्मन नोवेलिस्ट, एक जर्मन प्लेराइट थे बहुत फेमस, गस्टाव राइटाग, उनके आइडियाज़ भी पढ़ने पड़ेंगे। उन्होंने एक वर्क लिखा था डाई टेक्निक डाज ड्रामाज। दोस्तों अगर मैंने गलत प्रोनाउंस किया तो सॉरी, जिसमें इन्होंने फाइव एक्ट ड्रामेटिक स्ट्रक्चर को स्टडी किया और इन्होंने एक पिरामिड बनाया था दोस्तों, जिसको राइटाग पिरामिड भी कहा जाता है। और इस पिरामिड के ज़रिए उन्होंने बताया कि स्टोरी के प्लॉट में पांच पार्ट्स होने चाहिए।
सबसे पहला पार्ट है एक्सपोजिशन, जिसे इंट्रोडक्शन कहा जाता है। दूसरा राइजिंग एक्शन, तीसरा क्लाइमैक्स, चौथा फॉलिंग एक्शन और लास्ट में कैटास्ट्रॉफी, जिसे रेजोल्यूशन भी कहा जाता है। और ड्रामा के पाँचों एक्ट्स इन्हीं पाँचों पार्ट्स को ऐसे ही फॉलो करने चाहिए, जिसे कई लोग ड्रामेटिक आर्क भी कहते हैं। और इन पाँचों पार्ट्स के अलावा उन्होंने तीन टाइप की फोर्सेस भी बताई दोस्तों, इसको भी नोट कर लेना। मैं क्या बोलने जा रहा हूं आप ढंग से नोट करना। पहली होती है एक्साइटिंग फोर्स, जो राइजिंग एक्शन को लीड करती है। दूसरी होती है ट्रेजिक फोर्स, जो फॉलिंग एक्शन को लीड करती है। और लास्ट में होती है फाइनल सस्पेंस फोर्स, जो कैटास्ट्रॉफी को लीड करती है। अब दोस्तों अगर हम एरिस्टोटल की माने तो हमें इन तीनों फोर्सेस को ढंग से फॉलो करना चाहिए, लेकिन फ्रेटैग क्या बोलते हैं कि यहां पर एक्साइटिंग फोर्स जरूरी है, लेकिन ट्रेजिक फोर्स और फाइनल सस्पेंस फोर्स ऑप्शनल है। अगर राइटर चाहे तो इनको फॉलो करे और ना चाहे तो ना करे। मतलब सिर्फ एक्शन जरूरी है, बाकी चीजें ऑप्शनल है। इसलिए आप देखना मॉडर्न प्लॉट्स में आपको एक्शन ज्यादा मायने रखता दिखेगा। आप देखना एरिस्टोटल के बिल्कुल अपोजिट ये हीरो सेंट्रिक प्लॉट को बढ़ावा दे रहे हैं। उम्मीद करता हूं इससे आपको, इस वीडियो से, छोटी सी वीडियो से आपको प्लॉट समझ में आया होगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको प्लॉट का मतलब समझ में आया होगा। जितना क्लियरली हो सके उतना क्लियरली समझाने की कोशिश की है। आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं कि प्लॉट के बारे में लिखो। अब मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो के खत्म होने के बाद में आप प्लॉट के बारे में काफी कुछ जान चुके हैं दोस्तों। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।
दोस्तों आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा सोनेट। सोनेट एक टाइप की पोएम होती है। इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट को सबसे पहले अगर किसी टाइप की पोएम से इंट्रोड्यूस करवाया जाता है तो वो होती है सोनेट। अधिकतर ऐसा होता है। तो सोनेट क्या होती है, इसकी हिस्ट्री के बारे में हम लोग जानेंगे। ये दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए काम की वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा देखना। सोनेट एक चौदह लाइनों की पोएम होती है। मैं आपको सिंपल भाषा में बताऊं तो इन चौदह लाइनों में क्या होता है, प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशन। ट्रेडिशनली पुराने तरीके से सोनेट चौदह लाइनों की ही होती आई है और चौदह लाइनों की ही होती है। इसको दो पार्ट्स में बांटा जाता है, ऑक्टेव और सेस्टेट। मैं पुराने तरीके की बात कर रहा हूँ, यानी कि इटालियन लिटरेचर में सोनेट्स कैसे लिखी जाती थी, ऑक्टेव और सेस्टेट में। और इन चौदह लाइनों को ऐसे बांटा जाता था कि आठ लाइनें ऑक्टेव में होती थी और छह लाइनें सेस्टेट में। सोनेट्स की बहुत सारी वैरायटीज पूरी दुनिया में फेमस है, लेकिन दो टाइप की सोनेट्स पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा मानी जाती है। सबसे पहली है इटालियन सोनेट और दूसरी है इंग्लिश सोनेट्स। इटालियन सोनेट को पेट्रार्कन सोनेट्स भी बोला जाता है और इंग्लिश सोनेट्स को शेक्सपियरियन सोनेट्स बोला जाता है। तो इन दोनों में पुरानी सोनेट्स कौन सी है? पुरानी सोनेट्स है दोस्तों ये इटालियन सोनेट। इन दोनों में सिमिलरिटी ये है कि दोनों में ही प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशन चलते हैं।
लेकिन इन दोनों में फ़र्क ये है, पहला तो राइम स्कीम का और दूसरा स्ट्रक्चर का बहुत बड़ा फ़र्क है, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। लेकिन पहले मैं आपको बता देता हूँ कि पूरे वर्ल्ड में सोनेट्स अलग अलग लैंग्वेजेस में लिखी जाती हैं, जैसे French, Italian, Spanish, Polish, Russian, Urdu और जर्मन पोइट्स ने बहुत सारी सोनेट्स लिखी हैं। तो शुरू से शुरू करते हैं कि सोनेट आई कैसे। थर्टीन सेंचुरी में जियाकोमो द लेंटिनी नाम के एक पोएट ने खोजा था सोनेट्स को, एक ऐसी पोएम जो चौदह लाइनों में लिखी जाती है। लेकिन उन्होंने सिर्फ खोजा था इस फॉर्म को, सोनेट की फॉर्म को खोजा था, फेमस इसको किया फ्रांसिस्को पेट्रार्क ने। ये एक इटालियन पोएट थे। फ्रांसिस्को पेट्रार्क ने अपनी बिलव्ड लौरा नाम की एक वुमन के लिए वो सोनेट्स लिखी, इटालियन लैंग्वेज में सोनेट्स लिखी, और इन सोनेट्स को कहा जाता है पेट्रार्कन सोनेट्स। इन चौदह चौदह लाइन की पोएम्स को कहा जाता है पेट्रार्कन सोनेट, जो फ्रांसिस्को पेट्रार्क ने अपने बिलव्ड लौरा के लिए लिखी। अब ये जो पेट्रार्कन सोनेट्स जो थी, ये दो पार्ट्स में बटी हुई थी, ऑक्टेव और सेस्टेट, जैसा कि मैंने आपको बताया। और इस पेट्रार्कन सोनेट की राइम स्कीम थी A B B A, A B B A, C D E, D C E. याद रखना दोस्तों, ये पेट्रार्कन सोनेट की राइम स्कीम है, बहुत ही जरूरी है, आगे बहुत काम आएगी। अब दोस्तों इस टाइप की पोएम्स का, इस टाइप की सोनेट्स का, पेट्रार्कन सोनेट्स का स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है कि शुरुआती आठ लाइनें जो होती है उनको बोला जाता है ऑक्टेव। तो इन ऑक्टेव की लाइनों में प्रॉब्लम्स बताई जाती है क्वेश्चंस पूछ पूछ कर। यानी कि शुरू में ऐसे पूछते हैं question, does she love me, कि क्या वो मुझे प्रेम करती है। ये आठ लाइनों में, ऑक्टेव की आठ लाइनों में प्रॉब्लम्स क्रिएट की जाती है, और बाद की छह लाइनें जो होती है उन्हों में उन सवालों के जवाब दिए जाते हैं, जो ऑक्टेव में पूछे हुए सवाल रहते हैं उनके जवाब दिए जाते हैं। अच्छा, तो अब इन सवालों से जवाबों में बदलते हुए एक टर्न आता है, ऑक्टेव से सेस्टेट में जाते हुए एक टर्न आता है। एक पॉइंट ऐसा आता है जब पोएट सवाल पूछने की बजाय जवाब देने लगता है। तो इस टर्न को इटालियन लैंग्वेज में ध्यान देना, क्या बोलते हैं इस टर्न को, वोल्टा। और ये टर्न आता है, बेसिकली ये टर्न आता है नाइन्थ लाइन में, नवी लाइन में। ऑक्टेव की आठ लाइनें खत्म हो जाती है और सेस्टेट स्टार्ट होता है। तो I hope यहां तक समझ में आया होगा। अब इतना तो हमको पता चल गया कि सोनेट्स इंग्लिश लैंग्वेज में पहले नहीं लिखी गई थी, पहले इटालियन लैंग्वेज में लिखी गई थी, बाद में ये इंग्लिश लैंग्वेज में आई। तो इंग्लिश लैंग्वेज में इसको लेकर कौन आया? तो दोस्तों मैं आपको बताऊं, इंग्लिश लैंग्वेज में जो सोनेट्स को लाया था उसका नाम है Thomas Wyatt. Thomas Wyatt sixteen century का एक पोएट था, इंग्लिश पोएट था। उसने क्या किया था, फ्रांसिस्को पेट्रार्क जो इटालियन पोएट था जिसने सोनेट्स को इन्वेंट किया था, उसके वर्क्स को इटालियन से इंग्लिश लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया। फिर इसके बाद एक और नाम है सोनेट्स के इतिहास में, एक और नाम है अर्ल ऑफ सरी। ये बंदा, इसने क्या किया था, सोनेट्स के स्ट्रक्चर में चेंज कर दिया। जो पेट्रार्कन सोनेट सोनेट्स का स्ट्रक्चर होता था, इंग्लिश लैंग्वेज में जब सोनेट्स लिखी जाने लगी उसका स्ट्रक्चर चेंज कर दिया इसने, अर्ल ऑफ सरी ने। इसने इंग्लिश सोनेट्स की राइम स्कीम को बदला और अब आयम्बिक पेंटामीटर में सोनेट्स को लिखा गया। और इन्होंने सबसे बड़ा चेंज क्या किया था सोनेट के स्ट्रक्चर में कि चार चार लाइनों के तीन तो इसमें क्वाट्रेन्स होंगे, यानी कि चार चार लाइनों में सोनेट्स को बांट दिया जाएगा और एंड की जो दो लाइनें होगी उसको कहेंगे हम कपलेट। मैं आपको बता दूं, इन्होंने राइम स्कीम रखी थी इंग्लिश सोनेट्स की A B A B C D C D E F E F G G. और एक चीज इन्होंने सिमिलर रखी इटालियन सोनेट्स की तरह कि इसमें भी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन होगा। शुरुआत में हम प्रॉब्लम बताएंगे और फिर सॉल्यूशन बताएंगे, और सॉल्यूशन वही नवी लाइन में होगा, यानी कि दो क्वार्टरेंस तो बताए जाएंगे प्रॉब्लम्स के, उसके बाद तीसरा क्वार्टरेंस जब शुरू होगा तो उसमें सॉल्यूशन बताई जाएगी। नाइन्थ लाइन के अंदर हम लोग सॉल्यूशन बताना शुरू कर देंगे। लेकिन फिर आ गए विलियम शेक्सपियर, उन्होंने इस रूल को तोड़ दिया। उन्होंने अपनी 154 सोनेट्स लिखी है, आप सबको पता होगा शेक्सपियर ने एक सौ चौवन सोनेट्स लिखी है। उसके अंदर उन्होंने क्या किया, शुरुआती 12 लाइनों तक तो वो सोनेट्स को ऐसे ही चलते रहने देते थे, अपनी सोनेट्स को ऐसे ही चलते रहने देते थे, और लास्ट की जो दो लाइनें होती थी उन्हें कहा जाता था कपलेट। उसके अंदर वो क्या करते थे, सॉल्यूशन बताते थे अपनी सोनेट का, सारी प्रॉब्लम्स का, एंड की दो लाइनों में सॉल्यूशन बताते थे अचानक से। और ऐसा करके वो इंग्लिश सोनेट्स में पॉपुलर हो गए। हालांकि उनका कोई मकसद नहीं था पॉपुलर होने का, लेकिन वो हो गए। इसलिए इंग्लिश सोनेट्स को हम शेक्सपियरियन सोनेट्स भी कहते हैं। और इसके अलावा इंग्लिश सोनेट्स को हम एलिजाबेथन सोनेट्स भी कहते हैं। राइम स्कीम में शेक्सपियर ने कोई बदलाव नहीं किया था, वो वही इंग्लिश सोनेट्स की राइम स्कीम को फॉलो करते थे, A B A B C D C D E F E F G G. लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि टर्न जो आता है सोनेट्स के अंदर, वो टर्न तो शेक्सपियर की सोनेट में नाइन्थ लाइन में आ जाता था, लेकिन सॉल्यूशन वो लास्ट की दो लाइनों में देते थे। I hope आपको इंग्लिश सोनेट्स के बारे में भी कुछ पता चला होगा। बात की जाए मॉडर्न सोनेट्स की, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ट्वेंटियथ सेंचुरी में आकर कुछ पोएट्स ऐसे थे, वैसे तो ये ट्रेडिशन खत्म हो गया था ट्वेंटियथ सेंचुरी में आते आते, बहुत कम पोएट्स लिखा करते थे सोनेट्स, जैसे Robert Lowell, W H Auden, Elizabeth Bishop और बिली कॉलिंस। इन्होंने मॉडर्न टाइम में आकर, ट्वेंटियथ सेंचुरी में आकर सोनेट्स लिखी, लेकिन इन्होंने सोनेट के टाइप को बिल्कुल बदल दिया। यानी कि इन्होंने क्या किया, मॉडर्न टाइम में आकर के सोनेट्स ऐसी लिखने लगे जिनमें कोई राइम स्कीम नहीं होती थी। यानी कि कोई भी ऐसी पोएम जिसमें कोई स्ट्रिक्ट राइम स्कीम फॉलो नहीं की गई हो, चौदह लाइनों की हो, वो हो जाएगी सोनेट मॉडर्न टाइम के हिसाब से। इंग्लिश और पेट्रार्कन सोनेट्स के अलावा मैं और दूसरी सोनेट्स के बारे में बता रहा हूं आपको अभी। एक होती है ऑक्सीटन सोनेट्स। ऑक्टिसन सोनेट्स के अंदर क्या होता था दोस्तों, रोमांस लैंग्वेज होती थी। ये जो फॉर्म थी ऑक्टिसन सोनेट्स की, ये थर्टीन या फोर्टीन सेंचुरी के आसपास इसको लिखा गया था। इटालियन सोनेट्स के साथ ही ये डेवलप हुई थी, लेकिन इटालियन सोनेट से बिल्कुल अलग थी। यानी कि इसकी राइम स्कीम क्या होती थी, A B B A, A B B A, C D C D C D. एक होती है स्पेंसेरियन सोनेट, जिसको एडमंड स्पेंसर ने सिक्सटीन सेंचुरी के ग्रेट पोएट थे, उन्होंने डेवलप किया था।
इस टाइप की सोनेट्स को एडमंड स्पेंसर ने अपने हिसाब से लिखा था। उन्होंने अपनी राइम स्कीम बनाई, A B A B B C B C C D C D E E. ये एडमंड स्पेंसर की राइम स्कीम थी। इसके अलावा दोस्तों एक चीज आपको और बताता हूं मैं, एक टाइप की सोनेट होती है कर्टल सोनेट्स। इस फॉर्म को डेवलप किया था जीएम हॉपकिंस ने। ये बहुत ही ध्यान देने वाली बात है दोस्तों। जीएम हॉपकिंस ने क्या किया था, सोनेट्स का साइज छोटा कर दिया था, यानी कि साढ़े दस लाइनों की सोनेट बना दी थी। दस लाइनों की सोनेट और उसके अलावा एक आधी लाइन होती थी उसमें। इसको बोला जाता था कर्टल सोनेट्स। ध्यान देना, कर्टल सोनेट्स बोला जाता था इस टाइप की सोनेट्स को। अब मैं आपको बताऊं बहुत ही काम की बात कि इंग्लिश हो या इटालियन सोनेट्स, दोनों टाइप की सोनेट्स में पोएट का मकसद सिर्फ एक ही होता था, प्यार। प्यार को रिप्रेजेंट करती थी उस टाइप की पोएम। लेकिन फिर सेवनटीन सेंचुरी में आए जॉन डन, उन्होंने अपनी सोनेट्स लिखी रिलीजियस टाइप से, रिलीजियस सोनेट्स लिखना शुरू कर दी। और फिर जॉन मिल्टन ने आकर सटायरिकल पोएम्स, सटायरिकल सोनेट्स और सीरियस सोनेट्स लिखना शुरू की। मैं आपको बता दूं, मिल्टन ने पेट्रार्कन और शेक्सपियरियन दोनों टाइप के ट्रेडिशन को तोड़ दिया था और उसके बाद सोनेट्स में लाइफ और डेथ पर लिखना शुरू किया। उन्होंने लव सोनेट्स नहीं लिखी बल्कि लाइफ और डेथ पर सोनेट्स लिखना शुरू की। और एक चीज बहुत ही ध्यान देने वाली कि मिल्टन ने शेक्सपियरियन राइम स्कीम को फॉलो नहीं किया था बल्कि पेट्रार्कन राइम स्कीम को फॉलो किया। और दोस्तों जॉन मिल्टन को ही देखकर विलियम वर्ड्सवर्थ ने भी अपनी सोनेट्स का मॉडल बनाया, जैसे उनकी जो सोनेट है the world is too much with us nineteen century में। और वर्ड्सवर्थ मिल्टन को बहुत मानते थे, तो उन्होंने मिल्टन की ही तरह वही राइम स्कीम फॉलो की, पेट्रार्कन राइम स्कीम। दूसरी बात की जाए पीबी शैले की, तो पीबी शैले अपनी एक अलग ही राइम स्कीम यूज करते थे, A B A B A C D C E D E F E F. ये पीबी शैले की राइम स्कीम है। इनकी एक बहुत ही फेमस, वर्ल्ड की फेमस सोनेट है ऑजीमैंडियस, वो शायद आपको पढ़नी चाहिए, बहुत ही फेमस सोनेट है दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है सभी इंग्लिश लिटरेचर के बच्चों के लिए। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एरिस्टोटल की थ्री यूनिटीज को। ये तीन यूनिटीज कौन सी है? टाइम, प्लेस और एक्शन। इसकी हिस्ट्री भी बताऊंगा और ये यूनिटीज क्या कहती है ये भी समझाऊंगा इस वीडियो में। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड।
दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको थ्री यूनिटीज़ के बारे में बताऊंगा। इन्हें टाइम, प्लेस और एक्शन कहा जाता है। इन्हें थ्री क्लासिकल यूनिटीज़ और एरिस्टोटेलियन यूनिटीज़ भी कहा जाता है। Unity of time, place and action. तो मैं हिस्ट्री से शुरू करता हूँ। इसकी कहानी शुरू होती है एक इटालियन क्रिटिक से जिसका नाम था त्रिसिनो। इटालियन में इसको त्रिसिनो बोलेंगे। उन्होंने 1514 में, 1514 में एक ब्लैंक वर्स ट्रेजेडी लिखी जिसमें उन्होंने इन थ्री यूनिटीज़ के बारे में अपना प्रिंसिपल दिया। वो बोले कि एरिस्टोटल ने इस प्रिंसिपल को दिया था, लेकिन सच बात ये थी कि त्रिसिनो ने कभी भी एरिस्टोटल का वर्क, जो इंपॉर्टेंट वर्क था पोएटिक्स, जिसे आज हम सब पढ़ते हैं, वो कभी पढ़ा ही नहीं।
उनके पास वो वर्क पहुंचा ही नहीं था। उन्होंने एरिस्टोटल की दूसरी बुक पढ़ी थी रेटोरिक नाम की। उस बुक में एरिस्टोटल ने सिर्फ एक्शन और टाइम पर फोकस किया था, प्लेस पर फोकस नहीं किया था। किन दो यूनिटीज की बात की थी? एक्शन की यूनिटी और टाइम की यूनिटी की, और उस तरीके से नहीं जिस तरीके से त्रिसिनो ने हमें बताया। तो ये बात पॉलिटिक्स में हमें कभी पढ़ने को नहीं मिलती कि एरिस्टोटल ने तीन यूनिटीज की बात की थी। अब इसका मतलब ये हुआ कि शायद उस वक्त बहुत बुरे ट्रांसलेशंस हुए थे जिसकी वजह से त्रिसिनो ने गलत पढ़ लिया होगा और गलत ही समझ लिया होगा, गलत ही इंटरप्रिटेशंस निकाल दी होगी। अब क्या होगा, ये गलत इंफॉर्मेशन आगे पास ऑन होती गई। तो 1570 में एक इटालियन ह्यूमनिस्ट थे लॉडोविको कैस्टलवेट्रो, उनके हाथ में ये इंटरप्रिटेशंस लगी, तो उन्होंने इन तीनों यूनिटीज को रीडिफाइन किया। दोस्तों इस बंदे ने एरिस्टोटल की पॉलिटिक्स का ट्रांसलेशन किया और अपनी इंटरप्रिटेशंस निकाली। इसने इतनी क्रूड और इनएक्यूरेट ट्रांसलेशंस की कि पहले से बिगड़ी हुई चीज़ को और बिगाड़ दिया। तो आज जो हम थ्री यूनिटीज पढ़ते हैं, टाइम, प्लेस और एक्शन की, वो निकल कर आई थी इटली से, और फिर ये थ्योरी आई इटली से फ्रांस में। फ्रांस के थिएटर ने तो बड़ा जल्दी इन यूनिटीज को अडॉप्ट कर लिया, फॉलो करना शुरू कर दिया, बड़ा स्ट्रिक्टली, ऐसे भी नहीं कि ऐसे ही कर रहे हैं, बड़ा स्ट्रिक्टली। उस टाइम पर एक फ्रेंच थिएटर में एक बहुत बड़ा नाम था कॉर्नेल, जिनको founding father of French tragedy भी कहा जाता है। उन्होंने फ्रेंच स्टेज में इसको थ्री यूनिटीज को बड़ा स्ट्रांगली सपोर्ट किया, और यहाँ इंग्लैंड में शेक्सपियर जैसे ग्रेट ड्रामेटिस्ट ने इन यूनिटीज को बिल्कुल नहीं माना। लेकिन फ्रेंच बड़ा प्राउड करते थे कि हम लोग एरिस्टोटेलियन यूनिटीज को फॉलो करते हैं। लेकिन इन फ्रेंच ड्रामेटिस्ट के इस प्राउड को तोड़ने वाले भी बड़ी जल्दी मार्केट में आ गए, जैसे कि विक्टर ह्यूगो। वो विक्टर इन टाइम और प्लेस की यूनिटीज को बिल्कुल नहीं मानते थे, वो सिर्फ यूनिटी ऑफ एक्शन को मानते थे। इंग्लैंड में भी इन तीन यूनिटीज को कोई फॉलो नहीं करता था, इवन शेक्सपियर भी नहीं करते थे, सिवाय कुछ लोगों को छोड़कर, जैसे सर फिलिप सिडनी। वो बोलते थे कि इंग्लैंड इन तीन यूनिटीज को नेग्लेक्ट करता है, जो करना नहीं चाहिए, अपने famous work an apology of poetry में। जॉन ड्राइडन ने भी पार्शली इन यूनिटीज को सपोर्ट किया है, पूरी तरह से नहीं, पार्शली मतलब थोड़ा सा। जैसे शेक्सपियर के हिस्ट्री प्लेज को उन्होंने क्रिटिसाइज किया, जहां से ये आइडिया निकल कर आया, यानी इटली में त्रिसिनो से, उनके दिमाग से, क्योंकि उनके पास तो पॉलिटिक्स अवेलेबल थी नहीं, लेकिन सिर्फ अरस्तु का नाम उन्होंने जोड़ दिया तो हो गई फेमस ये तीन यूनिटीज। अब मैं आपको बताता हूं कि ये थ्री यूनिटीज है क्या। गौर से सुनना, टाइम, प्लेस और एक्शन। पहले टाइम का मतलब समझाता हूं। टाइम का मतलब एक पूरा दिन।
एक पूरी कहानी आप 24 घंटों के अंदर ही पूरी करोगे, मतलब इससे ज़्यादा लंबी नहीं होना चाहिए। मतलब अगर आप अपनी कहानी को जंप करवा कर 16 साल आगे ले जाओ, जैसे कि शेक्सपियर ने एक विंटर्स टेल नाम का ड्रामा लिखा है, उसके अंदर वो अपनी कहानी को 16 साल जंप करवा के आगे ले जाते हैं। तो यहाँ पर शेक्सपियर टाइम की यूनिटी को फॉलो नहीं कर रहा है, वो मान नहीं रहे हैं इस चीज़ को। इसलिए शायद ड्राइडन ने भी शेक्सपियर को ये कहकर क्रिटिसाइज़ किया है कि शेक्सपियर के हिस्ट्री प्लेज में शेक्सपियर बिल्कुल भी टाइम की यूनिटी को फॉलो नहीं करते थे। मतलब आप अगर 30-40 साल आगे की कहानी कुछ घंटों में दिखा देते हो तो ये कहाँ से टाइम की यूनिटी हुई? यहाँ तो कहा जाता है कि एक पूरे दिन में यानी 24 घंटे की कहानी आपको दिखानी है, इससे ज़्यादा की नहीं, क्योंकि उस टाइम पर, मतलब ग्रीक टाइम पर, एरिस्टोटल के टाइम पर स्टेज को एक सेटिंग से दूसरी सेटिंग पर ले जाने में काफ़ी टाइम लगता था, तो ऑडियंस का कनेक्शन टूट जाता था, इसलिए शायद उन्होंने ये बात कही होगी। अगर आपको ऑडियंस को यकीन दिलवाना है कि आप स्टेज पर जो कुछ भी दिखा रहे हो वो सब सच है, तो 24 घंटे की कहानी दिखाओ, सिर्फ 16 साल आगे की मत दिखाओ, कनेक्शन टूट जाएगा। दूसरा जो रूल है वो है यूनिटी ऑफ प्लेस। जगह बहुत मायने रखती है ड्रामा दिखाते वक्त। आप अगर ऑडियंस में कनेक्शन चाहते हो तो आपको एक ही सिंगल लोकेशन चूज़ करनी पड़ेगी, वहीं पर अपना अपना ड्रामा परफॉर्म करवाना पड़ेगा। और अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो ऑडियंस का कनेक्शन ब्रेक कर सकता है। कैसे? जैसे हमारी कॉमर्शियल बॉलीवुड फिल्मों में, मतलब अभी की बात नहीं कर रहा हूँ, अभी तो ऑडियंस मैच्योर हो गई है, मतलब आप 10 साल पहले जाओ तो कहानी तो इंडिया में चल रही है, लेकिन हीरो और हीरोइन स्विट्ज़रलैंड में ठुमके लगा रहे हैं, तो इससे कनेक्शन टूटता है। वो स्विट्ज़रलैंड कैसे चले गए और कैसे चले गए। लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट यूनिटी है यूनिटी ऑफ एक्शन। इसे हर कोई फॉलो करता है दोस्तों, शेक्सपियर भी करते थे और इसे फॉलो करना भी चाहिए। मतलब हमें अगर ऐसा प्लॉट डिज़ाइन करना है जिसमें हर एक सीन दूसरे सीन से जुड़ा हो, तो हमें यूनिटी ऑफ एक्शन को फॉलो करना होगा। हर एक सीन को हमें दूसरे सीन के साथ में जोड़ना होगा। अगर एक भी सीन बाहर हो जाए तो पूरा प्लॉट खराब हो जाए, ऐसा कुछ डिज़ाइन करना होगा जिसे कहेंगे हम होल सिंगल एक्शन। जैसे रामायण का एग्जाम्पल लेते हैं। रामायण में अगर आप सीता स्वयंवर का सीन हटा दो तो क्या आपको समझ में आएगा कि रामायण क्यों हुई थी? अगर पहली बार कोई इंसान देखेगा तो उसको समझ में आएगा कि रामायण क्यों हुई थी, अगर सीता स्वयंवर का सीन हटा दिया जाए तो। कहानी को एक वन प्रिंसिपल एक्शन में होना चाहिए, वन सिंगल सीरियस एक्शन, जिसमें हर एक सीन या एक्शन कहानी को एक कदम आगे ले जाता हो। उम्मीद करता हूँ आपको ये थ्री यूनिटी समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
मैं अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये यूनिटी समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट। अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।